Drama के स्टार्ट में किन फैमिली की न्यूज़ दिखाई जा रही होती है कि किन फैमिली की ओल्ड लेडी की डेथ हो चुकी है। तो यहाँ पर फ्यूनरल के लिए हमारा हीरो किन पहुँचता है, जो कि किन फैमिली का थर्ड मास्टर होता है और इसके साथ एक लड़की भी होती है जो कि उसके सेकंड ब्रदर की वाइफ होती है। लेकिन उसके भाई की डेथ हो चुकी है और उसके बाद से किन ही इसका ख्याल रखता है। इस लड़की का नाम माओ है और यहाँ पर माओ प्रेग्नेंट भी होती है। नेक्स्ट सीन में हमें पता चलता है कि मिस्टर किन की एक फुल वाइफ है, जिसे कि वो डिवोर्स पेपर देता है और कहता है कि मैंने तुम्हें अपना नाम लिखना सिखाया था ना, तो तुम इस पर अपना नाम लिख दो। अब उस बेचारी को तो कुछ पता नहीं होता कि ये डिवोर्स पेपर है, तो वो भी चुपचाप साइन कर देती है। यहाँ पर असिस्टेंट किन से पूछने लगता है कि क्या सच में आप ऐसा करना चाहते हैं, क्योंकि उसकी वाइफ प्रेग्नेंट होती है, वो भी ट्विंस है। तो यहाँ पर किन असिस्टेंट को बताने लगता है कि उसकी लिटिल फूल से शादी क्यों हुई थी। एक्चुअल में ग्रैंडमा ने उसकी शादी लिटिल फूल से करवाई थी और उसका रीज़न ये था कि किन का एक्सीडेंट हो गया था, जिसकी वजह से वो कोमा में चले गया था और सारे डॉक्टर्स ने कह दिया था कि कोई भी कुछ बता नहीं सकता कि उसे कब तक होश आएगा। लेकिन ग्रैंडमा ने एक स्पेशल डॉक्टर को बुलाया होता है जो कि कुछ रिचुअल्स करता है और बताता है कि इस रिचुअल में इसकी शादी होना ज़रूरी है। यहाँ पर डॉक्टर लिटिल फूल को देखकर कहता है कि मुझे पता है कि ये बहुत ज़्यादा अगली है क्योंकि उसकी पूरी बॉडी पर रैशेस होते हैं, लेकिन इस रिचुअल में ये तुम्हारे काम आएगी। तो ग्रैंडमा कहती है कि मेरा पोता बस ठीक होना चाहिए और वो लिटिल फूल से उसकी शादी करवाने के लिए मान जाती है। अब सारे रिचुअल करने के बाद सच में ही मिस्टर किन को होश आ जाता है। तो यहाँ पर ग्रैंडमा लिटिल फूल का हाथ उसके हाथों में देते हुए कहती है कि तुम्हें हमेशा ही इसका ख्याल रखना है। अब प्रेजेंट में लिटिल फूल उससे पूछने लगती है कि तुम मुझे खुद से दूर क्यों भेज रहे हो, तो वो कहता है कि मैं तुम्हें स्नोफॉल देखने के लिए भेज रहा हूँ क्योंकि तुम्हें पसंद है ना। वो कहती है कि मैं चाहती हूँ कि तुम भी मेरे साथ चलो। तो किन कहता है कि हाँ, मैं बाद में ज़रूर आऊँगा। ये सब देख के असिस्टेंट को बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा होता, लेकिन यहाँ पर माओ काफ़ी ज़्यादा खुश होती है। नेक्स्ट सीन में वो वहाँ से जा रही होती है और मिस्टर किन से भी ये देखा नहीं जाता, वो वहाँ से चले जाता है। जिसके बाद माओ उसके पास आकर कहने लगती है कि अब तुम यहाँ से जा रही हो, अब इस फैमिली का नेक्स्ट हायर मेरा बेटा ही बनेगा। वो कहती है कि मिस्टर किन ने कहा है कि वो ज़रूर आएंगे। वो कहती है कि तुमने सोच भी कैसे लिया, तुम मिस्टर किन के लिए सिर्फ एज अ टूल यूज़ हुई हो, बेटर होगा कि तुम चुपचाप यहाँ से निकल जाओ। तो वो भी वहाँ से चली जाती है। अब वो रास्ते में होती है और इन सब बातों के बारे में सोचकर सैड हो रही होती है और ड्राइवर से पूछती है कि हम कब तक पहुँचेंगे, मुझे बहुत ही अजीब सा फील हो रहा है। ड्राइवर कहता है कि थोड़ी देर में पहुँच जाएंगे, लेकिन तभी उनका एक्सीडेंट हो जाता है और एक्सीडेंट की वजह से उस लिटिल फूल को सब कुछ याद आ जाता है कि उसका नाम सैन है और वो भी एक रिचेस्ट सैन फैमिली से बिलोंग करती है। एक्चुअल में जब सैन का बर्थडे होता है तब उसकी ड्रिंक में किसी ने कुछ मिक्स कर दिया था, जिसकी वजह से उसे चक्कर आने लगते हैं और उसकी पूरी बॉडी पर रैशेस होने लगते हैं। वो साथ वाले से पूछने लगती है कि तुमने मेरी ड्रिंक में क्या मिक्स किया है, जिसके बाद उसे एक सुनसान सड़क पर छोड़ दिया जाता है और वो लड़की कहने लगती है कि सैन फैमिली की फ्यूचर मैं हूँ, तुम्हारा अब सैन फैमिली से कोई भी लेना देना नहीं होगा। मैंने तुम्हें ऐसी मेडिसिन दी है जिससे कि तुम्हारे खुद के डैड भी तुम्हें नहीं पहचान पाएंगे, तुम्हारी पूरी बॉडी पर रैशेस हो जाएंगे, तुम्हारा फेस भी बिगड़ जाएगा। तो अब उसे सब कुछ याद आ जाता है कि आखिर उसकी मेमोरी लॉस क्यों हुई थी, जिसके बाद वो अपने हस्बैंड के बारे में सोचने लगती है और उसे लगता है कि शायद ये एक्सीडेंट उसी ने करवाया है। उसे किन पर बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है कि तुम कितने क्रूल हो, जिसके बाद वो अपने डैड को कॉल करती है और हेल्प के लिए बुलाती है, लेकिन तभी उसे लेबर पेन होने लगता है और वो एक बेबी को डिलीवर करती है।
लेकिन फिर बेहोश हो जाती है। तभी यहाँ पर उसकी फैमिली यानी कि उसके डैड पहुँच जाते हैं। वो अपनी बेटी को इस हालत में देखकर बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। वो सोचते हैं कि तीन साल बाद तुम मुझे मिली हो और वो भी इस हालत में। वो लोग देखते हैं कि वहाँ पर एक बेबी भी है जो कि फ्रिज हो चुका था। तो यहाँ पर डैड उसे ले जाने से मना करने लगते हैं कि मैं नहीं चाहता कि मेरी बेटी का पास्ट का कुछ भी उसके साथ रहे जिसे देखकर वो दुखी हो, और पता नहीं इस बच्चे को होश भी आएगा या नहीं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सर्दी है। और वो अपनी बेटी को लेकर वहाँ से चले जाते हैं और उस बेबी को वहीं पर छोड़ देते हैं। लेकिन इस एक्सीडेंट के बारे में किन को भी पता चल चुका था और वो भी वहाँ पर पहुँच जाता है। उसे वहाँ पर सैन तो नहीं मिलती लेकिन अपना बेबी मिलता है जिसे वो गले लगा लेता है और असिस्टेंट पर गुस्सा करने लगता है कि ये सब कुछ कैसे हुआ। वो कहता है कि मुझे नहीं पता। वो अपनी वाइफ के बारे में पूछने लगता है तो वो कहता है कि मुझे नहीं पता कि वो कहाँ पर है। और वो अपने दूसरे बच्चे के बारे में भी पूछने लगता है कि मेरे ट्विंस थे, और असिस्टेंट पर काफ़ी गुस्सा कर रहा होता है। जिसके बाद हमें सीधे पाँच साल बाद का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर एक गर्ल को बाइक राइड करते हुए देखते हैं। और इधर क्लब में हम किन हाव नाम के एक बंदे को देखते हैं जो कि किन फैमिली से ही बिलोंग करता है। यहाँ पर सभी उससे पूछने लगते हैं कि तुमने सैन फैमिली की बेटी से शादी करने के लिए क्यों मान गए। सैन फैमिली की बेटी यानी कि हमारी हीरोइन के बारे में ही बात कर रहे होते हैं। तो यहाँ पर सभी उसका मजाक बना रहे होते हैं कि वो तीन साल तक पागल रही है और उसका एक बेबी भी है, तो तुमने उसे सेलेक्ट क्यों किया। तो वो बताने लगता है कि किन फैमिली का सैन फैमिली के साथ एग्रीमेंट है जिसकी वजह से बिजनेस में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो मैं तो ये सब कुछ फ़ायदा उठाने के लिए कर रहा हूँ, वरना उस जैसी लड़की से मैं क्यों शादी करता। मेरी फैमिली में सभी मुझे फोर्स कर रहे हैं, बस इसीलिए शादी करना पड़ रहा है। सभी सैन का मजाक बना रहे होते हैं कि पता नहीं वो किसके बच्चे को पाल रही है, उसके फादर का तो कुछ भी अता पता नहीं है। वो भी सबके साथ मिलकर सैन का मजाक बना रहा होता है। तभी कोई उस पर अटैक करता है जो कि कोई और नहीं बल्कि सैन का बेटा होता है, जो सबसे कहने लगता है कि तुम लोग मेरी मॉम के बारे में ऐसी बातें क्यों कर रहे हो। लेकिन यहाँ पर हाउ उससे प्रिंस कहता है और कहता है कि तुम मुझे हिट क्यों कर रहे हो, अगर तुम्हारे डैड को पता चला तो अच्छा नहीं होगा। लेकिन वो फिर से उसे मारने लगता है और कहता है कि तुम मेरी मॉम के बारे में ऐसा नहीं बोल सकते हो। तभी यहाँ पर किन आता है और उस बच्चे को मारने से रोकता है। इस बच्चे का नाम चीची होता है। चीची किन से पूछता है कि आप कौन हैं। किन कहता है कि मैं तुम्हारा डैड हूँ, क्या तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा। जो सुनकर चीची सोचने लगता है कि मेरे तो कोई भी डैड नहीं है, मॉम ने तो कहा था कि डैड मर चुके हैं। लेकिन वो किन से इस बारे में कुछ नहीं कहता और कहने लगता है कि ये लोग मेरी मॉम के बारे में बातें कर रहे थे, इसीलिए मैंने इन्हें मारा है। तो हाव कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं तो मिस सैन के बारे में बात कर रहा था। यहाँ पर चीची हाव पर फिर से गुस्सा करने लगता है, लेकिन किन उसे उठाकर ले जाने लगता है। और यहाँ पर जो किन होता है वो हाव का अंकल होता है और वो चीची को लेकर चला जाता है जो कि एक्चुअल में सैन का बच्चा होता है। इधर हम उस बाइक वाली लड़की को देखते हैं जो कि कोई और नहीं बल्कि सैन होती है। उसे पता चलता है कि उसका बच्चा अकेला ही इस क्लब में आ गया है, क्योंकि चीची को पता चला था कि उसकी मॉम शादी करने वाली है, तो वो यहाँ पर हाव को मज़ा चखाने आया था। और सैन यहाँ पर अपने बेबी को ढूंढने के लिए आई होती है, लेकिन यहाँ पर वो देखती है कि कुछ लोग एक बच्चे को परेशान कर रहे हैं। और हम देखते हैं कि ये बच्चा बिल्कुल चीची की तरह ही दिख रहा होता है, मतलब कि ये किन का रियल बेटा होता है जिसकी कि उसने जान बचाई थी।
और इसका नाम हुआ होता है। यहाँ पर हुआ काफ़ी इनोसेंट होता है। वो लोग उससे पूछने लगते हैं कि तुम्हारी मॉम कहाँ पर है, तो वो कहता है कि मेरी मॉम नहीं है, मेरे सिर्फ डैड है। तभी पीछे से सैन आती है और कहती है कि मैं इसकी मॉम हूँ और तुम लोग इसके साथ बदतमीज़ी क्यों कर रहे हो, और उन लोगों को अच्छे से मज़ा चखाती है। लेकिन यहाँ पर हुआ काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होता है कि ये आंटी मुझे खुद का बेटा क्यों कह रही है। सैन कहती कि मैंने तुमसे मना किया था ना, तुम यहाँ पर क्यों आए। वो तो सोच में पड़ जाता है कि मैं क्या जवाब दूँ, लेकिन सैन उसे उठाकर वहाँ से ले जाती है। अब इतने दिनों बाद मॉम मिलने की वजह से हुआ तो कुछ बोल ही नहीं पाता। और यहाँ पर पीछे के सीन में हम देखते हैं कि किस तरह से किन ज़बरदस्ती चीची को लेकर जा रहा होता है। अब सैम दिखने की वजह से दोनों ही ट्विंस एक्सचेंज हो जाते हैं। जब सैन हुआ को घर लेकर आती है तो यहाँ पर उसके डैड की कॉल आती है, जो कि उससे बात करने के लिए कहते हैं, लेकिन हुआ कुछ भी नहीं बोल रहा होता। डैड पूछने लगते हैं कि तुमने मिस्टर हाउ को क्यों मारा, मुझे ये बात पता चल गई है। बेचारा हुआ सोचने लगता है कि मैंने तो किसी को भी नहीं मारा। यहाँ पर सैन अपने डैड से कहने लगती है कि आपको पता है कि मैं मिस्टर हाउ से शादी नहीं करना चाहती हूँ, ये फैमिलीज़ के एग्रीमेंट के चक्कर में मैं नहीं फंसना चाहती, मैं ये एंगेजमेंट तोड़ना चाहती हूँ, लेकिन उसके डैड नहीं मानते हैं। जिसके बाद वो अपने बच्चे को टच करके देखती है और कहती है कि तुम तो काफ़ी कोल्ड लग रहे हो, मैं तुम्हारे लिए जिंजर सूप बना देती हूँ, उससे तुम्हें काफ़ी अच्छा फील होगा। लेकिन हुआ अभी भी चुप ही रहता है। इधर हम किन को देखते हैं जो कि चीची को हुआ समझकर मेडिसिन पिला रहे होते हैं, क्योंकि जिस कंडीशन में हुआ का बर्थ हुआ था उस वजह से उसकी तबीयत काफ़ी ख़राब रहती है, वो हमेशा ही बहुत ज़्यादा कोल्ड रहता है। यहाँ पर असिस्टेंट उसे रिक्वेस्ट कर रहा होता है कि मेडिसिन ले लो, लेकिन वो साफ मना कर देता है कि मुझे मेडिसिन नहीं लेना और मेडिसिन गिरा देता है। किन को बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है कि ये आज किस तरह से बिहेव कर रहा है। अब उसने सारी मेडिसिन फेंक दी होती है तो असिस्टेंट पूछने लगता है कि अब हम क्या करेंगे। तो यहाँ पर किन एक स्पेशल मेडिसिन निकालता है, उसे खाने लगता है। तो असिस्टेंट परेशान होकर कहता है कि आपके लिए इस मेडिसिन को इतना ज़्यादा खाना ठीक नहीं होगा। जिसके बाद वो अपने चेस्ट पे एक कट लगा के अपने ब्लड की कुछ बूंदें उस मेडिसिन में मिक्स करता है। अब ये सब कुछ देखकर चीची काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है, उस बारे में पूछने लगता है। तो असिस्टेंट उसे बताने लगता है कि जब तुम्हारा जन्म हुआ था, जब तुम बहुत ज़्यादा कोल्ड थे और तुम्हें बचाने के लिए मिस्टर किन ने क्या कुछ नहीं किया, तुम्हारे लिए ही मिस्टर किन ये स्पेशल मेडिसिन लेते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा गर्म है, और तुम्हारी मेडिसिन में इस वार्म ब्लड को यूज़ करने की वजह से ही तुम वार्म रह पाते हो, वरना तुम्हें बचाना आसान नहीं है। ये मेडिसिन इतनी ज़्यादा गर्म है कि इससे ब्लड भी बॉयल हो जाए, और आज तो तुम्हारे डैड ने दो बार ले ली है और डॉक्टर ने इतनी ज़्यादा मेडिसिन लेने से मना किया है, इससे तुम्हारे डैड को भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए वो उसे समझा रहा होता है कि तुम्हें मेडिसिन अच्छे से ले लेना चाहिए। अब यहाँ पर चीज़ें समझ जाता है कि ये लोग उसे उनका बेटा समझ रहे हैं और उसे किन के लिए काफ़ी बुरा भी लग रहा होता है। अब किन की इतनी ज़्यादा डोज लेने की वजह से तबीयत बिगड़ रही होती है तो वो कहता है कि मैं होटल के दूसरे रूम में जा रहा हूँ। और यहाँ पर चीची सोच रहा होता है कि मुझे अपनी मॉम के पास जाना चाहिए, मेरी मॉम मेरे लिए परेशान हो रही होगी। इधर हम सैन को देखते हैं जो कि एक रूम में एंटर होती है। यहाँ पर वो मिस्टर हाउस से मिलने के लिए आई होती है एंगेजमेंट तोड़ने के लिए, लेकिन यहाँ पर इस रूम में ऑलरेडी मिस्टर किन होता है। सैन तो मिस्टर किन को देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान होती है, लेकिन किन उसे पहचान नहीं पाता और उसके साथ रोमांटिक होने लगता है। यहाँ पर सैन को अपनी फर्स्ट नाइट याद आती है कि किस तरह किन एटीट्यूड में बैठा हुआ था और उससे बात तक नहीं कर रहा था, और वो सैन से कहता है कि तुम्हारा फेस बहुत अजीब है, क्योंकि उस टाइम सैन के फेस पर काफ़ी ज़्यादा स्कार्स थे। तो यहाँ पर सैन उसकी बात को समझ जाती है और दूसरी तरफ फेस कर लेती है।
लेकिन किन उसके साथ नाइट स्पेंड कर लेता है क्योंकि उसकी हेल्थ के लिए ये ज़रूरी था। और प्रेजेंट में भी किन ने उसके साथ नाइट स्पेंड कर ली होती है, जिसके बाद सैन बात ले रही होती है। और यहाँ पर मिस्टर किन सोच रहा होता है कि पता नहीं क्यों ये लड़की मुझे ऐसी लगी जैसे कि मेरी लिटिल फूल हो, लेकिन इसके फेस पर तो कोई भी स्कार्स नहीं है और ये लिटिल फूल हो ही नहीं सकती है। अब सैन को तो बहुत ही गुस्सा आ रहा होता है, वो बाहर आती है तो यहाँ पर ऊपर से मिस्टर किन उसे एटीट्यूड बता रहा होता है और उसे कार्ड देकर कहता है कि इसमें से जितने पैसे चाहिए तुम ले सकती हो। जो देखकर तो सैन को और भी ज़्यादा गुस्सा आने लगता है। वो कहती है कि आखिर तुम मुझे समझ क्या रहे हो, तो वो कहता है कि मुझे पता है नेफ्यू ने मेरे लिए एक लड़की अरेंज की होगी तो तुम वही होगी। जो सुनकर उसे बहुत ही गुस्सा आता है और बुरा भी लगता है कि इसने मुझे पहचाना तक नहीं, जबकि मैं तीन साल इसके साथ रही हूँ। सैन उसे कहती है कि एक्चुअल में मैं तुम्हारी नेफ्यू की भेजी हुई कोई गर्ल नहीं हूँ, बल्कि तुमने मेरा फ़ायदा उठाया है, और जाते हुए उसके ऊपर काफ़ी सारे पैसे फेंक कर जाती है। बाहर आकर भी वो इसी बात को लेकर दुखी हो रही होती है कि मिस्टर किन ने उसे पहचाना तक नहीं। इधर हम देखते हैं कि चुपके से हुआ यहाँ पर पहुँच जाता है। असिस्टेंट उससे कहता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, तुम मेरे साथ रूम में चलो, और उसे रूम में लेकर आ जाता है। थोड़ी देर बाद यहाँ पर मिस्टर किन आता है और पूछता है कि मेरा नेफ्यू कहाँ पर है। असिस्टेंट बताता है कि वो रूम तुम्हारे नेफ्यू ने बुक किया था, लेकिन उसकी तबीयत ख़राब हो गई इसलिए वो नहीं आ पाया। उसने मिस सैन को मिलने के लिए बुलाया था। तो यहाँ पर किन समझ जाता है कि एक्चुअल में वो सैन फैमिली की एल्डर डॉटर है, मतलब कि उसके नेफ्यू की फियांसी। एक्चुअल में हाओ ने भी अभी तक सैन को नहीं देखा था, इसलिए वो उससे मिलना चाह रहा था। इधर चीची वापस अपने घर पहुंच जाता है, जहाँ पर उसकी नैनी उससे कहती है कि तुम कितना लेट हो चुके हो। जिसके बाद जब रूम में उसके पास उसकी मॉम आती है तो वो अपने डैड के बारे में पूछने लगता है। अब सैन को तो किन पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा पहले से ही था, तो वो कहने लगती है कि तुम्हारा डैड एक Devil था जो कि दूसरा रूप लेकर वापस आया है।
बेचारे चीची को तो कुछ समझ नहीं आ रहा होता। इधर असिस्टेंट नोटिस करता है कि हुआ को काफ़ी ज़्यादा कोल्ड है, तो यहाँ पर मिस्टर किन जल्दी से मेडिसिन लेने लगता है, लेकिन असिस्टेंट उसे रोकता है कि अगर आपने ज़्यादा डोज लिया तो इससे आपकी मौत भी हो सकती है। इसकी बजाय मेरे पास दूसरा रास्ता है। प्रोफेसर होंग ने बताया है कि सैन फैमिली में एक हॉट स्प्रिंग वाटर माउंटेन है, अगर हम उसमें हुआ को बात कराएंगे तो उसकी तबीयत में फ़र्क आएगा। तो वो लोग जल्दी से वहाँ पर पहुँचते हैं, लेकिन वहाँ के गार्ड्स उन्हें अंदर नहीं जाने दे रहे होते हैं। लेकिन किन अपने गार्ड से उन गार्ड्स की पिटाई करवा के ज़बरदस्ती अंदर जाने लगता है। यहाँ पर उसकी नज़र कुछ फ्लावर्स पे पड़ती है तो उसे लिटिल फूल की याद आती है कि वो भी इसी तरह के फ्लावर लगाया करती थी और उसे ये फ्लावर काफ़ी ज़्यादा पसंद थे। एक बार जब उसने अपनी व्हील चेयर चढ़ा दी थी तो वो उस पर गुस्सा करने लगती है। यहाँ पर मिस्टर किम सोच रहा होता है कि ये फ्लावर्स यहाँ पर कैसे हैं। इधर नैनी आकर सैन को बताती है कि कुछ लोग घर में ज़बरदस्ती घुस आए हैं। वो गुस्से से बाहर आती है और कहती है कि यहाँ सब क्या चल रहा है। कुछ गार्ड्स आगे बढ़ते हैं लेकिन वो उनसे अच्छे से फाइट करती है, जो देखकर किन को भरोसा हो जाता है कि ये लिटिल फूल नहीं हो सकती, लेकिन वो उससे इन फ्लावर्स के बारे में पूछने लगता है। तो सैन कहती है कि तुम मेरे गार्ड्स को मारकर अंदर इन फ्लावर्स के बारे में पूछने के लिए आए हो।
तो किन कहता है कि ऐसी बात नहीं है, इमरजेंसी है, मेरा बेटा बहुत बीमार है और मुझे पता चला है कि यहाँ पे हॉट स्प्रिंग वाटर माउंटेन है जिसमें बात लेने से मेरा बेटा ठीक हो जाएगा। पहले तो वो कंफ्यूज होकर पूछती है कि तुम्हारा बेटा, लेकिन फिर उसे लगता है कि शायद ये वही बेटा है। उसे लगता है कि किन ने सेकंड मास्टर की वाइफ से शादी कर ली है। तभी यहाँ पर सैन का बेटा आता है जिसने स्पाइडरमैन का कॉस्ट्यूम पहना होता है। उसे देखकर सैन घबरा जाती है क्योंकि वो नहीं चाह रही होती कि किन उसका फेस देखे। यहाँ पर चीची कहने लगता है कि मैं अपनी मम्मी को बचाने आया हूँ, लेकिन जैसे ही किन पीछे मुड़ता है तो वो अपना फेस कवर कर लेता है। और यहाँ पर सैन भी हुआ को नहीं देख पाती है कि किन ने उसे अपने शोल्डर पर लिटाया होता है और उसका फेस नहीं दिख रहा होता। यहाँ पर किन भी हैरान होता है कि मिस सेन का बच्चा भी है। सेन यहाँ पर चीची को अंदर जाने के लिए कहती है और फिर याद करने लगती है एक बार वो मिस्टर किन से पैचअप करने के लिए गई थी, लेकिन उसने देखा था कि किस तरह वो माओ के साथ खुश है और उसके बेटे को बड़े ही प्यार से देख रहा होता है। तो सेन को लगता है कि शायद माओ ने सच ही कहा था कि वो थर्ड मास्टर को हासिल कर लेगी। अब प्रेजेंट में वो किन के बेटे को बीमार देखकर उसे परमिशन दे देती है हॉट स्प्रिंग वाटर में बात लेने की, लेकिन वो किन से कहती है कि तुम मेरे साथ आओ, मुझे तुमसे कुछ इंपॉर्टेंट बात करनी है। तो किन उसके साथ चले जाता है। यहाँ पर सैन उससे कहने लगती है कि जल्दी से अपने बेटे को बात दिलाओ और यहाँ से निकलो, लेकिन किन कहता है कि मेरे बेटे की कंडीशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, जब तक उसकी कंडीशन ठीक नहीं हो जाती, जब तक डॉक्टर ओके नहीं बोल देता, मैं यहाँ से नहीं जाने वाला। और वैसे भी तुम मेरे नेफ्यू की वाइफ बनने वाली हो, हमारी फैमिलीज़ के बीच में रिलेशन तो बन ही जाएगा, तो मैं यहाँ पर कुछ दिनों तक तो रुक ही सकता हूँ और तुम्हें जितने पैसे चाहिए वो भी मैं तुम्हें दे दूँगा। तो सैन उससे कहने लगती है कि क्या तुम्हें लगता है कि सैन फैमिली को पैसों की ज़रूरत है, और रही बात इंगेजमेंट की, तो मैं ये इंगेजमेंट वैसे भी तोड़ना चाहती हूँ। ये सब उसके क्लोज जाकर बोल रही होती है तो किन उसे ही देख रहा होता है कि ये बिल्कुल लिटिल फूल जैसी लगती है। फिर वो कहने लगता है कि ये इंगेजमेंट तो होकर रहेगी क्योंकि हमारी फैमिलीज़ के बीच में एग्रीमेंट हुआ है। तो सैन कहने लगती है कि अब तुम ही इस इंगेजमेंट को तोड़ने में मेरी हेल्प करोगे, ये मेरी कंडीशन है और साथ ही एक और कंडीशन है। वो पास्ट की सारी चीज़ों को याद करती है कि किस तरह से किन ने उसे चीट किया है। तो वो किन से कहने लगती है कि अगर तुम मेरी नैनी, ड्राइवर, बॉडीगार्ड सब कुछ बनकर रहोगे फिर मैं तुम्हारे बच्चे को बात दिलाने की परमिशन दूंगी। जो सुनकर किन कहता है कि कहीं तुम्हारा दिमाग तो नहीं ख़राब हो गया या फिर तुम मुझे सीड्यूस करने की कोशिश कर रही हो। जिस पर सैन कहती है कि तुम किसी काम के नहीं हो, तुम्हारे साथ एक रात बिताकर मुझे समझ में आ गया है, और अगर तुमने इस एग्रीमेंट को तोड़ने में मेरी हेल्प नहीं की और मेरी नैनी बनकर नहीं रहे तो मैं तुम्हारे बेटे का यहाँ पर ट्रीटमेंट नहीं होने दूंगी। और कहने लगती है कि अब मेरे खाने का टाइम हो चुका है तो मेरे लिए कुछ बना कर लाऊं। किन कहता है कि मैं एक प्रिंस हूँ, मैं इस तरह के काम क्यों करूँगा। सैन कहती कि ठीक है तुम्हारी मर्जी है, तुम क्या चाहते हो। किन कहता है कि तुम्हें नहीं लगता कि मैं उसमें जहर भी मिला सकता हूँ। जिस पर वो कहती है कि ये मेरा एरिया है, यहाँ पर तुम अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकते हो। अब उसके पास कोई और चॉइस नहीं थी तो वो चुपचाप चले जाता है। बाद में आकर वो अपने बेटे की कंडीशन देखता है कि काफ़ी ठीक लग रही थी तो उसे काफ़ी अच्छा लगता है और वो अपने असिस्टेंट से कहता है कि मुझे यहाँ पर नैनी बनकर रहना होगा और मैं कुक करने जा रहा हूँ। असिस्टेंट भी काफ़ी हैरान होता है। जिसके बाद नेक्स्ट दिन में उसके लिए खाना बनाकर लाता है, लेकिन काफ़ी एटीट्यूड दिखा रहा होता है। तो सैन उससे कहती है कि तुम मुझसे तमीज़ से बात करो, शायद तुम भूल रहे हो कि तुम मेरी नैनी हो।
अच्छे से बिहेव करोगे तभी यहाँ पर ट्रीटमेंट हो सकेगा। तो फिर वो उसे बड़े ही पोलाइटली कहने लगता है कि मैम आपका खाना रेडी है तो आप खा लीजिए। इसके बाद सैन उससे कहती है कि तुम्हें मेरे साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन करना होगा। किन कहता है कि क्या मतलब है तुम्हारा? तो वो कहती है कि तुम्हें अपने बच्चे के ट्रीटमेंट के लिए यहाँ पर चार महीने तक रुकना होगा, तो इसलिए मैं कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाना चाहती हूँ ताकि बाद में तुम मुकर ना जाओ, क्योंकि मुझे तुम पर भरोसा नहीं है। तुम्हें चार महीने तक मेरी नैनी, बॉडीगार्ड और ड्राइवर बन के रहना होगा। तो वो भी चुपचाप साइन कर देता है, जिसके बाद जब वो नूडल्स खाती है तो श्रिम्प छोड़ देती है,
जो देखकर किन को याद आता है कि लिटिल फूल भी श्रिम्प छोड़ दिया करती थी और अपनी प्लेट का उसे दे दिया करती थी। अब प्रेजेंट में सैन के पास उसके डैड की कॉल आती है, जो उससे कहते हैं कि हम लोग ओल्ड हाउस में हैं और एग्रीमेंट के बारे में बात करना है। यहाँ पर मिस्टर हाउ भी आया हुआ है, तो तुम भी आ जाओ। तो सैन कहने लगती है कि किन फैमिली इतनी अच्छी नहीं है, इन लोगों ने ज़बरदस्ती अपने बॉडीगार्ड भेजकर हमारे घर में घुसने की कोशिश की है, हम लोग ऐसे लोगों के साथ रिलेशन कैसे रख सकते हैं। लेकिन डैड तो उसकी एक नहीं सुनते और कहते हैं कि तुम यहाँ पर जल्दी से पहुँचो, हमें एग्रीमेंट के बारे में बात करना है। तो सैन किन से कहती है कि वहाँ पर तुम भी मेरे साथ चलोगे क्योंकि इस एग्रीमेंट को तोड़ने में तुम्हें मेरी हेल्प करनी है। तो किन उसके साथ जाने लगता है, वो पीछे की सीट पर बैठता है। तो वो कहती है कि शायद तुम भूल रहे हो कि तुम्हें मेरा ड्राइवर बनना होगा, और उसे ड्राइवर सीट पर बिठाती है। जिसके बाद जब वो लोग वहाँ पर पहुँचते हैं तो बारिश हो रही होती है। तो वो कहती है कि छाता कहाँ है। जब वो छाता लेकर आता है तो कहती है कि तुम्हें दिख नहीं रहा कि नीचे कितना कीचड़ है, मेरे शूज़ गंदे हो जाएंगे, अपना पैर आगे करो। यहाँ पर वो उसे बिल्कुल नौकरों की तरह ट्रीट कर रही होती है। मिस्टर किन को गुस्सा तो काफ़ी आ रहा होता है, लेकिन अपने बच्चे के लिए टॉलरेट कर रहा होता है। इधर हम देखते हैं कि सैन के ग्रैंडपा के साथ एक लड़की बैठी होती है जिसका नाम सू होता है, जो कि सैन की कज़न होती है और अब्रॉड से वापस आई होती है। यहाँ पर सू ग्रैंडपा से बोल रही होती है कि सैन मुझे देखकर गुस्सा करेगी। सैन भी ये सारी बातें बाहर से सुन रही होती है और गुस्से से अंदर जाती है और ग्रैंडपा से कहने लगती है कि क्या आप भूल गए हो कि इसने मेरे साथ क्या किया था।
तो सू कहती है कि आपने मुझे ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पनिशमेंट दे दी है, मैं इतने ज़्यादा टाइम तक अब्रॉड में रही हूँ। तो ग्रैंडपा भी सैन से रिक्वेस्ट करने लगते हैं कि आखिर ये तुम्हारी कज़न है, तुम्हें इसे माफ़ कर देना चाहिए। और यहाँ पर हमें पास का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर पता चलता है कि एक्चुअल में वो सुई थी जिसने उसके ड्रिंक में कुछ मिला दिया था, जिसकी वजह से उसकी पूरी बॉडी पर रैशेस हो गए थे, उसका फेस ही चेंज हो चुका था और उसकी याददाश्त भी चली गई थी, क्योंकि सू सैन से बहुत ज़्यादा जलती थी और सैन फैमिली की हार भी बनना चाहती थी। अब प्रेजेंट में सैन मन में सोच रही होती है कि अगर ऐसे ही ये मेरे साथ मुकाबला करना चाहती है तो ठीक है, आमना सामना सही रहेगा। तो वो उसे यहाँ पर रहने की परमिशन दे देती है। ग्रैंडपा कहते हैं कि ठीक है, अभी ये मैटर सॉल्व हो चुका है, तो अब तुम मिस्टर किन हाउ से भी मिल लो। तो वो हाउ के पास जाकर बैठती है। तभी यहाँ पर किन भी पहुँच जाता है। किन को देखकर उसका नेफ्यू काफ़ी हैरान होता है कि अंकल आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर सू किन को देखकर काफ़ी एक्साइटेड होती है और उसे ड्रिंक ऑफर करने लगती है। तो सैन कहने लगती है कि जैसे इसने मुझे ड्रग मिक्स कर दिया था, हो सकता है तुम्हें भी कुछ मिक्स करके दे दें, मुझे तो बहुत कुछ सहना पड़ा, अब तुम्हारी बारी। लेकिन तभी यहाँ पर हाउ से रिक्वेस्ट करने लगता है कि हमारे बीच कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है, तो हमें उसे क्लियर करना चाहिए और शादी की डेट फिक्स करना चाहिए।
जिस पर यहाँ पर किन उसे डांटने लगता है कि तुम होते कौन हो खुद से फैसला लेने वाले। और सैन भी कहने लगती है कि किन फैमिली से एक मिस्टेक हुई है, उन्होंने ज़बरदस्ती हमारे घर में घुसने की कोशिश की है। जिस पर हाउ कहता है कि मेरा इससे कोई भी लेना देना नहीं है। लेकिन सैन कहती है कि मुझे इस बात पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आया है और बिना मतलब ही इस बात की सज़ा बेचारे हाउ को देने के लिए कहती है। वो अपने अंकल से कहने लगता है कि मुझे बचाओ, लेकिन किन तो कुछ भी नहीं कहता। यहाँ पर ग्रैंडपा भी सैन पर काफ़ी गुस्सा करने लगते हैं, लेकिन सैन किन से भी कहती है कि अब तुम्हें भी यहाँ से जाना चाहिए। लेकिन किन यहाँ पर सभी को बताने लगता है कि किस तरह से उसके बेटे की कंडीशन ख़राब है, इसीलिए ज़बरदस्ती उनके घर में घुसना पड़ा। जो सुनकर सू अपने डैड की बात याद करती है कि उसके डैड ने उसे बताया था कि मिस्टर किन के बेटे की तबीयत ख़राब है, जिसके लिए वो कोई स्पेशल मेडिसिन लेते हैं। अगर तुम उसका ट्रीटमेंट कर पाओ तो तुम मिस्टर किन के दिल में जगह बना सकती हो और किन फैमिली की बहू बन सकती हो, जिससे कि सैन की वजह से तुम्हारी जो रेपुटेशन ख़राब हुई है वो तुम्हें वापस मिल सकती है। तो सू डिसाइड करती है कि वो किन के बेटे का ट्रीटमेंट करेगी क्योंकि उसे थोड़ी बहुत मेडिसिन की नॉलेज होती है। तो यहाँ पर वो किन से कहने लगती है कि हॉट स्प्रिंग वाटर में बात तो वही लोग लेते हैं जिन्हें कि कोल्ड ड्रेसेस होते हैं। मैं इस बीमारी के बारे में जानती हूँ और तुम्हारे बेटे का ट्रीटमेंट कर सकती हूँ। और अपने बारे में बताने लगती है कि मुझे चाइनीज़ मेडिसिन की नॉलेज है। लेकिन यहाँ पर सैन उससे कहने लगती है कि मुझे तुम पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं। तो सू सफाई देने लगती है कि जो कुछ भी हुआ बस एक मिसअंडरस्टैंडिंग थी। जिसके बाद वो किन को अपने पास बिठाती है और उसे इशारा करने लगती है कि वो एग्रीमेंट कैंसिल होने की बात करें, क्योंकि हम दोनों के बीच में ऑलरेडी एक अलग एग्रीमेंट हो चुका है। लेकिन मिस्टर किन यहाँ पर उस बारे में तो कोई बात नहीं करता और ग्रैंडपा से पूछने लगता है कि मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट थी, मुझे पता चला है कि चाइनीज़ मेडिसिन के जो मास्टर है वो सैन फैमिली में आए थे, मैं उन्हें ढूंढ रहा हूँ अपने बेटे के ट्रीटमेंट के लिए। यहाँ पर सैन उस पर गुस्सा करने लगती है कि मैंने तुम्हें ये बात करने के लिए नहीं कहा था, तुम मुझे धोखा नहीं दे सकते हो। यहाँ पर सू कहने लगती है कि क्या तुम डॉक्टर चैन की बात कर रहे हो, लेकिन किन उसे चुप रहने के लिए कहता है और कहता है कि मैंने तुम दोनों को ही देखा है, तुम दोनों अपनी लड़ाई में मुझे बीच में मत डालो। यहाँ पर सैन के डैड बताने लगते हैं कि बहुत टाइम हो गया है, हमारा उनसे कोई भी कांटेक्ट नहीं हुआ है।
जिस पर किन गुस्से से उठकर उनसे कहता है कि अगर उन्हें ढूंढने में आप लोगों ने मेरी हेल्प नहीं की तो दोनों फैमिलीज़ के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ है उसे मैं तोड़ दूंगा। ये बोलकर वो चला जाता है। अब कार में सैन उस पर गुस्सा करने लगती है कि मैंने तुमसे कहा था कि एग्रीमेंट तोड़ने की बात करो तो ये तुमने क्या किया। किन कहता है कि मैंने बात की तो सही, लेकिन मुझे एक्सचेंज में डॉक्टर चैन चाहिए। जो सुनकर सैन मन में सोचने लगती है कि मैं इसे डॉक्टर चैन के बारे में नहीं बता सकती क्योंकि उन्हीं ने तो मुझे डिटॉक्सीफाई किया था जब मैं मरने वाली थी। अगर मैंने इसे बता दिया तो इसे पता चल जाएगा कि मैं ही इसकी लिटिल फूल हूँ, इसलिए वो यहाँ पर क्लियर मना कर देती है कि मुझे उसके बारे में नहीं पता। तो किन कहता है कि ठीक है, अगर तुम्हें उसके बारे में नहीं पता है तो तुम मेरे नेफ्यू से शादी करने के लिए तैयार हो जाओ, अब तो ये एग्रीमेंट होकर रहेगा। सैन उसे डांटने लगती है और कहती है कि तुम अपने आप को समझते क्या हो, मैं तुम्हारे नेफ्यू को बुलाकर सब कुछ बता दूंगी कि उस रात तुमने होटल में मेरे साथ क्या किया था। वो कहता है अच्छा ठीक है, मेरे सामने बताना। जिसके बाद वो कहने लगता है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि डॉक्टर चैन ने आखिर सैन फैमिली में किसका ट्रीटमेंट किया था और कैसे कर दिया, क्योंकि ये तो उनके रूल्स के खिलाफ है, क्योंकि वो तो किसी भी वेल्दी फैमिली के घर जाकर उनका ट्रीटमेंट नहीं करते हैं। पहली बार ऐसा हुआ है कि डॉक्टर चैन ने किसी वेल्दी फैमिली में जाकर ट्रीटमेंट किया हो और उसके बाद वो गायब ही हो गए, किसी को उनके बारे में पता ही नहीं चला।
तो सैन कहती कि मुझे इस बारे में नहीं पता। वो कहता है कि ठीक है, तुम्हारी कज़न को तो इस बारे में पता ही होगा, मैं उससे पूछ लूँगा। जो सुनकर सैन मन में सोचने लगती है कि ये अभी तक वैसे ही चालाक है और फिर कहने लगती है कि तुम्हें मेरी कज़न के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, मैं खुद ही पता करके तुम्हें बता दूँगी। जिसके बाद कहने लगती है कि तुमने मेरा मूड बहुत ही ऑफ कर दिया है, अब स्टोर से जाकर मुझे स्वीट्स ला के दो। तो बेचारा स्टोर पे जाता है, लेकिन इतने सारे फ्लेवर्स देखकर वो काफ़ी कंफ्यूज हो जाता है, तो वो सारे ही खरीद लेता है और लाकर सारे सैन को दे देता है। लेकिन सैन उसमें से अपना फेवरेट लेती है और किन को भी देती है। किन जब उस कैंडी को खा रहा होता है तो वो लिटिल फूल के बारे में याद करता है, क्योंकि वो भी बहुत ज़्यादा कैंडीज़ खाती थी और उसे भी दिया करती थी, जिसे देखकर वो स्माइल कर रहा होता है। तो सैन पूछती है कि तुम स्माइल क्यों कर रहे हो, जिस पर किन कहता है कि मुझे एक लड़की की याद आ गई, मैं जब भी घर जाता था वो लिटिल फूल मेरे लिए ऐसे ही कैंडीज़ लेकर आया करती थी। सैन भी याद करती है कि वो किस तरह से मिस्टर किन को कैंडीज़ दिया करती थी, जो याद करके उसे काफ़ी बुरा लग रहा होता है। वो उससे पूछती है कि वो लड़की कहाँ है। किन बताता है कि वो खो गई है, लेकिन मैं उसे अभी भी ढूंढ रहा हूँ। सैन मन में सोचने लगती है कि मैं तो तुम्हारे सामने हूँ, लेकिन तुम मुझे पहचान नहीं पा रहे हो, लेकिन जब तक मैं तुमसे तुम्हारे किए का बदला नहीं लूँगी तब तक मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाली। किन कहता है कि अब हमें घर चलना चाहिए। वो कहती है कि नहीं, पहले हम ग्रोसरी स्टोर जाएंगे, क्योंकि अब तुम मेरी नैनी हो और तुम्हें क्लीनिंग का सारा सामान लेना है और साथ ही खाना बनाने के लिए भी। अब नेक्स्ट सीन में बेचारा किन खाना ही बना रहा होता है। उसका असिस्टेंट आकर बताता है कि एक बो फैमिली है जो कि सन फैमिली के साथ बिजनेस करने में इंटरेस्टेड है। तो किन कहता है कि तुम उन पर नज़र रखना। इधर सैन वीडियो में देख रही होती है कि किन किस तरह से सारे काम कर रहा है, उसे बहुत ही खुशी हो रही होती है। लेकिन इधर किन देखता है कि नैनी उसका वीडियो बना रही है तो उसे काफ़ी अजीब लगता है। तभी यहाँ पर असिस्टेंट आता है और कहता है कि मिस माओ की कॉल आई है, तो आपको उनसे बात करना चाहिए, वो आपके लिए काफ़ी परेशान हो रही है कि उन्होंने आपको काफ़ी दिन से नहीं देखा। यहाँ पर माँ मिस्टर किन से कहने लगती है कि मेरा बेटा तुम्हें बहुत ही याद कर रहा है, काफ़ी दिन हो गए तुम घर नहीं आए। तो किन उससे कहता है कि मैं काफ़ी बिजी हूँ, घर नहीं आ पाऊँगा। तो माँ को उस पर शक होने लगता है। जिसके बाद जब चीची घर पर आता है तो वो अपनी मॉम से जिद करने लगता है कि मुझे भी हॉट स्प्रिंग में बात लेना है। और इधर हुआ अपने डैड से बोल रहा होता है कि मुझे मॉम चाहिए, लेकिन वो कहता है कि तुम्हारी सिर्फ एक ही मॉम थी, उसके अलावा और कोई मॉम तुम्हारी नहीं हो सकती। तो वो काफ़ी सैड हो जाता है। थोड़ी देर बाद सैन चीची को आवाज़ लगाने लगती है, लेकिन उसकी जगह हुआ चले जाता है और दोनों ट्विंस एक्सचेंज हो जाते हैं। घर लाकर सैन उससे कहती है कि मैं तुम्हारे लिए अपने हाथों से खाना बना कर लाती हूँ। तभी यहाँ पर हुआ की नज़र एक रेबिट पर जाती है, जिसे देखकर उसे याद आता है कि ऐसा ही सेम रेबिट उसके डैड ने उसे दिया था, ये बोलकर कि ये तुम्हारी मॉम की निशानी है, ये तुम्हारी मॉम ने अपने हाथों से बनाया था, तुम्हारी मॉम बहुत ही अच्छे रेबिट बनाया करती थी। जिसके बाद जब हुआ अकेले में उस रेबिट को देखकर अपनी मॉम को मिस कर रहा होता है, तभी यहाँ पर माँ अपने बेटे के साथ आ जाती है और उसका बेटा उसे रेबिट छीन लेता है और उसे ख़राब कर देता है। ये सारी बातें सोचकर हुआ रोने लगता है। तभी यहाँ पर उसकी मॉम आती है और उससे पूछने लगती कि तुम्हें क्या हुआ, तुम रो क्यों रहे हो, अगर तुम्हें होमवर्क नहीं करना तो कोई बात नहीं, तुम्हें पता है ना कि तुम्हारे होमवर्क का टाइम है। जिस पर वो कहता है कि ऐसी बात नहीं है, मैं होमवर्क कर लूँगा, क्योंकि चीची स्टडी में वीक होता है लेकिन हुआ स्टडी में काफ़ी अच्छा होता है।
जिसके बाद हुआ होमवर्क करने लगता है और इधर चीची अभी तक बात ले रहा होता है। तो यहाँ पर असिस्टेंट उसे आवाज़ लगाता है कि कितनी देर हो चुकी है, अब तुम्हें घर चलना चाहिए, और वो उसे घर ले जाता है। लेकिन यहाँ पर चीची को नींद ही नहीं आ रही होती। वो किन से कहता है कि मुझे आपके पास सोना है और मुझे स्टोरी भी सुननी है, जो सुनकर किन काफ़ी हैरान होता है क्योंकि हुआ ने तो आज तक कभी भी ऐसी डिमांड नहीं की थी। लेकिन फिर वो उसे स्टोरी सुनाने लगता है और वो सो जाता है। नेक्स्ट मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर असिस्टेंट आकर बताता है कि मैं सू आपसे मिलने के लिए आई है। तो किन उसे अंदर बुलाता है। तभी यहाँ पर चीची भी पहुँच जाता है, लेकिन इन लोगों को ये नहीं पता होता कि ये चीची है, हुआ नहीं। यहाँ पर सू कहती है कि मैं आपके बेटे की पल्स चेक करती हूँ। उसकी पल्स चेक करती है तो बिल्कुल नॉर्मल होती है। वो काफ़ी हैरान होती है क्योंकि उसने तो सुना था कि उनके बेटे की तबीयत काफ़ी ख़राब रहती है और उसे हमेशा ही कोल्ड रहता है, इसलिए वो झूठ बोलने लगती है कि आपके बेटे को बहुत ही ज़्यादा कोल्ड है और मैं इसे ट्रीट कर सकती हूँ। जिस पर चीची उस पर गुस्सा करने लगता है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। यहाँ पर किन अपने बेटे को साथ रहने के लिए कहता है और खुद उसकी पल्स चेक करता है तो बिल्कुल नॉर्मल होती है। तो वो सुपर गुस्सा करने लगता है कि मुझे तो लगता नहीं है कि तुम्हें मेडिसिन के बारे में कुछ नॉलेज भी है और तुम्हें कुछ आता जाता भी है। वो उसे गुस्से से बाहर निकाल देता है और सू जो चाह रही होती है कि इनके क्लोज आने का ऐसा कुछ भी नहीं हो पाता। जिसके बाद जब चीची देखता है कि उसके डैड फिर से मेडिसिन ले रहे हैं और फिर मुझे मेडिसिन लेनी पड़ेगी तो वो काफ़ी परेशान हो जाता है और सोचता है कि मुझे इनके एक्चुअल सन को ढूंढना होगा, इसलिए वो हुआ को ढूंढने के लिए बाहर आता है। लेकिन यहाँ पर वो सू को देख लेता है और सू एक बंदे को कह रही होती है कि तुम मिस्टर किन के बेटे को ठिकाने लगा दो, जो सुनकर चीची सोचने लगता है कि मुझे उसे बचाना चाहिए। तभी यहाँ पर हुआ आ जाता है और उससे पूछने लगता है कि तुम कौन हो। इनकी आवाज़ सू भी सुन लेती है और उधर देखने लगती है, लेकिन तब तक दोनों ही वहाँ से भाग जाते हैं। जब सू को कोई भी नहीं दिखाई देता तो वो उस बंदे से कहती है कि तुम्हें ये काम जल्दी ही करना है। इधर ये दोनों ट्विंस मिल जाते हैं और उन्हें सबको समझ में आ जाता है कि वो दोनों एक्सचेंज हो चुके हैं, लेकिन दोनों ही इस बात से परेशान हो रहे होते हैं कि मॉम डैड एक साथ क्यों नहीं रहते हैं। चीची कहने लगता है कि मॉम ने तो कहा था कि डैड मर चुके हैं तो वो जिंदा कैसे हैं, और वो हुआ से कहता है अब हमें अपने कपड़े जल्दी से चेंज करना चाहिए क्योंकि तुम्हारे डैड को तुम्हें मेडिसिन देना है। तभी सू की नज़र उन लोगों की तरफ जाती है तो वो लोग वहाँ से भागने लगते हैं और वो उस बंदे से कहने लगती है कि तुम अभी ही इसे ठिकाने लगाओ, लेकिन तब तक उन लोगों ने कपड़े चेंज कर लिए होते हैं और यहाँ पर वो चीची को ही उठाकर पुल में फेंक देता है। और यहाँ पर सू जानबूझकर शोर मचाने लगती है, ऐसा सो करती है कि जैसे वो हुआ की जान बचा रही हो। तभी यहाँ पर जल्दी से सैन आती है और अपने बच्चे को बचाती है। इधर असिस्टेंट किन के पास आता है और बताता है कि हुआ कहीं मिल नहीं रहा है, तो वो उसे जल्दी से ढूंढने जाता है। हुआ आकर जल्दी से अपने डैड को हग कर लेता है। इधर सू काफ़ी हैरान हो जाती है कि मैंने तो मिस्टर किन के बेटे को फेंकने के लिए कहा था, लेकिन इन्होंने सैन के बेटे को कैसे फेंक दिया। लेकिन यहाँ पर सैन को उस पर शक हो जाता है, उससे पूछने लगती है कि मेरा बेटा पानी में कैसे गिरा। वो कहती है मुझे नहीं पता, लेकिन चीची कहता है कि मुझे किसी ने धक्का दिया था। यहाँ पर किन भी हुआ को लेकर अंदर आ जाता है, लेकिन अभी तक भी दोनों ने एक दूसरे के बच्चों के फेस नहीं देखे थे। यहाँ पर हुआ अपने डैड को बताने लगता है कि इस बेड वुमन ने ही चीची को पानी में गिराने की कोशिश की थी।
सू कहती कि मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। किन कहता है कि मेरा बेटा कभी भी झूठ नहीं बोलता है। सू कहती कि ज़रूर कोई गलतफहमी हुई है, लेकिन तभी यहाँ पर गार्ड उस बंदे को लेकर आते हैं और वो बंदा सारी सच्चाई बता देता है कि उसे ये सब कुछ करने के लिए सू ने ही कहा था। अब सैन को तो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है। वो सू से कहती है कि तुम मेरे बेटे के साथ ऐसा कैसे कर सकते हो। वो नैनी को अपने बेटे को अंदर ले जाने के लिए कहती है, जिसके बाद वो सू को मारने लगती है कि तुमने मेरे बच्चे को हाथ लगाने की कोशिश भी कैसे की है। सू कहती है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे मारने की, लेकिन सैन तो उसे चाटे पे चाटा लगाने लगती है, जो देखकर किन को तो काफ़ी मज़ा आता है। वो अपने असिस्टेंट से कहता है कि इसे उठाकर बाहर फेंको। सू कहने लगती है कि तुम लोग मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते, मैं ग्रैंडपा से शिकायत कर दूंगी, लेकिन वो लोग उसकी कोई बात नहीं सुनते और उसे निकाल देते हैं। जिसके बाद सैन अपने सैंडल चेंज कर रही होती है, तभी किन की नज़र उसके पैर पर जाती है कि उसके पैर पर एक स्कार है, तो उसे लिटिल फुल की याद आती है कि एक बार जब उसे कुछ ड्रिंक करने के लिए दे रही थी तो उसने गुस्से से उस बाउल को फेंक दिया था और वो बाउल टूट गया था और किन गुस्से से उठकर वहाँ से चला गया था। तो लिटिल फूल भी उसके पीछे जाती है और वो कांच उसके पाँव में लग गया था। तो यहाँ पर ग्रैंड माँ उसे ट्रीटमेंट देने लगती है और किन को भी अच्छा नहीं लग रहा होता कि मेरी वजह से लिटिल फूल को चोट लग गई। तो यहाँ पर किन यही सोच रहा होता है कि इसके पैर पर सेम स्कार कैसे हो सकता है।
इसके बाद सैन किन से कहती है कि मुझे छः बजे एक पार्टी में जाना है, तो तुम ड्राइविंग के लिए तैयार रहना। जिसके बाद कार में उससे किन पूछता है कि तुम्हारा बेटा कैसा है, तो वो कहती है कि तुम्हें उसकी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वो बहुत ही शैतान है, मैंने उसे होमवर्क करने के लिए कहा था और वो सोने की एक्टिंग कर रहा था। फिर कहने लगती है कि वैसे इस सिटी में कोई भी नहीं जानता है कि तुम प्रिंस हो अपनी सिटी के। तो किन कहता है कि हाँ, तुम लोगों के अलावा मुझे कोई भी नहीं जानता है यहाँ पर। तो वो कहती है कि ये बहुत अच्छा मौका है, आज तुम पार्टी में मेरे बॉडीगार्ड बनकर चलोगे। किन कहता है कि लगता है तुम पागल हो गई हो, लेकिन वो उसे अपने क्लोज बुलाती है और उसके ग्लासेस उतार कर दूसरे ग्लासेस पहनाती है और कहती है कि देखा तुम कितने हैंडसम बॉडीगार्ड लग रहे हो, बस मुझे वहाँ पर अच्छी सर्विस देना। जिसके बाद वो लोग पार्टी में पहुँचते हैं। एक्चुअल में ये बो फैमिली की पार्टी होती है, जिसके बारे में असिस्टेंट ने किन को बताया था। आज मिस्टर बो का बर्थडे होता है। यहाँ पर सैन याद करती है कि जब मिस्टर बो की मॉम को पता चला था कि सैन का एक बेटा है और उसके डैड के बारे में कुछ भी पता नहीं है, तो उसने उसे बहुत ही भला बुरा सुनाया था। अब सैन इसी सोच में डूबी होती है तो किन उससे पूछता है कि क्या हुआ, तो वो कहती है कि कुछ नहीं, बस मुझे फॉलो करो। तो किन उसकी नकल उतारने लगता है। अब सैन मिस्टर बो की मॉम और उसके सिस्टर मैंग के पास जाती है, लेकिन वो लोग उसे बहुत ही बुरे तरीके से ट्रीट कर रहे होते हैं क्योंकि एक्चुअल में मैंग सू की फ्रेंड होती है और उसे बुरा लग रहा होता है कि इन लोगों ने सू को जेल पहुंचा दिया। यहाँ पर जब सैन मिस्टर बो के लिए गिफ्ट दिखाते हैं जो कि काफ़ी महंगी ज्वेलरी होती है, लेकिन वो लोग उसे फेंक देते हैं और वो टूट जाती है। तो मॉम कहने लगती है कि मिस्टर बो टूटा हुआ गिफ्ट एक्सेप्ट नहीं करेंगे, लेकिन तभी यहाँ पर मिस्टर बो पहुँच जाता है और कहने लगता है कि मैं ये एक्सेप्ट जरूर करूँगा।
उन लोगों के जाने के बाद मिस्टर बो सैन से बात करने लगता है कि हम लोग पाँच साल के बाद मिल रहे हैं, इतने सालों से तुम कहाँ चली गई थी, तुमसे मिलकर काफ़ी अच्छा लग रहा है। इधर हम मैंग को देखते हैं जो कि मिस्टर किन में इंटरेस्ट ले रही होती है, उसे मिस्टर किन काफ़ी हैंडसम लग रहा होता है, तो उसके पास जाकर बात करने की कोशिश करती है, लेकिन किन तो उसके ऊपर ड्रिंक डाल देता है। तभी यहाँ पर उसकी मॉम भी आ जाती है और गुस्सा करने लगती है और दोनों ही किन की वजह से सैन पर भी गुस्सा करने लगते हैं।
तो सैन कहती कि मेरे बॉडीगार्ड ने यह पर्पसली नहीं किया होगा, ज़रूर तुम लोगों ने ही उसे कुछ कहा होगा। लेकिन मैंग यहाँ पर उस पर गुस्सा करने लगती है, लेकिन नोटिस कर लेता है कि वो उस पर गिरने वाली और पीछे ग्लासेस है, तो वो जल्दी से जाकर सैन को कवर कर लेता है, जिससे वो तो बच जाती है, लेकिन मिस्टर किन को काफ़ी चोट लग जाती है। सैन उसके लिए परेशान होने लगती है कि तुम ठीक तो हो। इधर मैंग के हाथों में भी चोट लग गई होती है तो उसकी मॉम परेशान होती है, लेकिन यहाँ पर मिस्टर बो अपनी सिस्टर को छोड़कर सैन से जाकर पूछने लगता है कि तुम ठीक तो हो ना। मिस्टर किन वहाँ से जाने लगता है तो सैन मिस्टर बो से कहती है कि उसकी तबीयत ठीक नहीं है, मुझे उसे देखना होगा। जिसके बाद हम देखते हैं कि किन से कार में भी सही से नहीं बैठा जा रहा होता। सैन उससे कहती है कि हमें डॉक्टर के पास चलना चाहिए और ख़ुद को प्रोटेक्ट करने के लिए थैंक यू भी बोलती है। जिसके बाद वो लोग हॉस्पिटल में होते हैं। ट्रीटमेंट होने के बाद यहाँ पर मिस्टर बो मिस्टर किन को कार्ड देने लगता है क्योंकि वो तो उसे बॉडीगार्ड समझ रहा होता है, लेकिन किन कार्ड लेने से मना कर देता है। तो यहाँ पर मिस्टर बो उसे थैंक यू बोलने लगता है सैन की जान बचाने के लिए, लेकिन यहाँ पर किन को वो बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा होता क्योंकि वो सैन में इंटरेस्ट जो ले रहा था। जिसके बाद कार में भी मिस्टर बो सैन से कह रहा होता है कि हमें कैंपिंग के लिए जाना चाहिए, लेकिन किन को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आ रही होती है। सैन कहती है कि मैं घर जाकर अपने बेटे से इस बारे में पूछूंगी। जिसके बाद मिस्टर बो पूछने लगता है कि मैंने सुना है कि किन फैमिली और सैन फैमिली के रिलेशन अच्छे हो रहे हैं। तो सैन जानबूझकर किन को सुनाने के लिए कहने लगती है कि मैं कुछ ऐसा करने वाली हूँ जिससे कि मिस्टर किन और उसका नेफ्यू हमारी जान छोड़ते हैं। जो सुनकर मिस्टर बो तो काफ़ी खुश हो जाता है और कहता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर तुम दोनों का एग्रीमेंट कैंसिल हुआ तो सबसे पहले मैं ही तुम्हें प्रपोज करने के लिए आऊँगा। और वो सैन का हाथ पकड़ने लगता है, लेकिन सैन अपना हाथ छुड़ा लेती है और कहती है कि हमें घर चलना चाहिए। वो उसे कार चलाने के लिए कहता है तो किन सैन से कहने लगता है कि मैं आपका ड्राइवर हूँ, किसी और का नहीं। जिस पर मिस्टर बो हंसने लगता है और कहता है कि तुम्हारे बॉडीगार्ड में काफ़ी ज़्यादा एटीट्यूड है। और वो कार से उतरकर चला जाता है। उसके जाने के बाद किन सैन से कहने लगता है कि तुम इस तरह मुझे किसी के सामने नीचा नहीं दिखा सकती हो। इस बात पर दोनों ही आर्ग्यू करने लगते हैं, जिसके बाद सैन कहती है कि मुझे शादी तो करना ही है, इसलिए तुम जल्दी से एग्रीमेंट कैंसिल करवाओ ताकि मैं अपनी लाइफ में आगे बढ़ सकूँ, क्योंकि मैं मिस्टर बो से काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हो गई हूँ और मैं उसे अपने हाथों से नहीं जाने देना चाहती।
नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि मिस्टर हाउ सैन की कंपनी पहुंच जाता है उसे सभी के सामने प्रपोज करने के लिए, लेकिन सैन तो उसे तुरंत ही रिजेक्ट कर देती है। जिसके बाद वो मिस्टर बो को कॉल करती है और कहती है कि मैं किन फैमिली के ड्रामा से काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब हो गई हूँ, इसलिए वेकेशन पर जाना चाहती हूँ, तो मुझे जल्दी से पिक करने आ जाओ। मिस्टर बो तो काफ़ी खुश होकर तुरंत उसे पिक करने के लिए पहुँच जाता है और उसे लेकर जा रहा होता है, लेकिन हाउ भी बाहर ही होता है और उन लोगों को देख लेता है। इधर कार में मिस्टर बो सैन से पूछता है कि तुम मेरे साथ जाने पर एक्साइटेड हो, तो वो हाँ कहती है और वो जाने लगते हैं। लेकिन तभी उसे उसके बेटे की नैनी की कॉल आ जाती है जो बताती है कि आपके बेटे की तबीयत ठीक नहीं है तो आपको जल्दी से आना चाहिए। तो फिर वो मिस्टर बो से कहने लगती है कि क्या हम लोग फिर कभी जा सकते हैं। मिस्टर बो कहता है कि हम उसे भी अपने साथ ले चलते हैं। वो कहती है कि पुल में गिरने की वजह से उसकी तबीयत बिगड़ रही है, अगर मैं तुम्हारे साथ चली भी जाऊँ तो मुझे उसकी टेंशन रहेगी।
लेकिन मिस्टर बो यहाँ पर इमोशनल एक्ट करने लगता है कि मैं काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड था, जिस पर वो कहती है कि ठीक है, हमें घर चलकर पहले देखना चाहिए, उसके बाद मैं डिसाइड करूँगी। इधर हम देखते हैं कि चीची नैनी के साथ होता है। एक्चुअल में चीची को पता चल गया था कि उसकी मॉम मिस्टर बो के साथ जा रही है, इसलिए वो बहाने बना रहा होता है। लेकिन नैनी बोल रही होती है कि अब तुम्हारी तबीयत बिल्कुल ठीक है तो तुम मोम को वेकेशन पर जाने दो। चीची सोचता है कि मुझे अपने भाई से हेल्प लेनी होगी। वो जल्दी से जाकर हुआ को कॉल करता है और कहता है कि मुझे तुम्हारी हेल्प की ज़रूरत है, क्योंकि उसे तो हुआ की कंडीशन पता होती है कि उसे हमेशा ही कोल्ड रहता है। तो चीची उसे बता देता है कि मेरी मॉम किसी और को डेट करना चाह रही है, लेकिन मैं ऐसा बिल्कुल नहीं चाहता, और अगर वो तुम्हारी भी मॉम है तो क्या तुम ऐसा चाहोगे कि वो डैड को छोड़कर किसी और को डेट करे? तो हुआ कहता है कि ठीक है, मैं जल्दी से आ रहा हूँ। इधर सैन और मिस्टर बो घर पहुँचते हैं और नैनी से उसकी कंडीशन पूछते हैं। तो नैनी कहती कि आपका बेटा अब ठीक है, लेकिन तभी हुआ वहाँ पर आता है और छींकने लगता है और कहता है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है और मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ। सैन उसे चेक करने लगती है तो उसकी तबीयत कुछ ज़्यादा ख़राब नहीं होती है, तो वो डिसाइड करती है कि हम लोग साथ जाएंगे। मिस्टर बो तो काफ़ी खुश हो जाता है, जिसके बाद जब वो लोग जा रहे होते हैं तो हाओ अपने अंकल को लेकर आया होता है और सैन का पीछा कर रहा होता है। तो सैन यहाँ पर आकर उन लोगों से पूछने लगती है कि तुम लोग हमारा पीछा क्यों कर रहे हो? तो किन कहता है कि एक्चुअल में मेरा नेफ्यू मुझे लेकर आया है ताकि मैं तुम दोनों के बीच में मिसअंडरस्टैंडिंग क्लियर कर सकूँ। इन पर गुस्सा करने के लिए आगे बढ़ती है, लेकिन तभी यहाँ पर मिस्टर बो आ जाता है। किन सैन से कहता है कि मैं तुमसे कुछ बात करना चाहता हूँ और उसे कार में बिठाता है। कार में सैन उससे कहने लगती है कि मैं तुम लोगों से बचकर निकली थी थोड़े मज़े करने के लिए, लेकिन तुम लोग यहाँ भी मेरे पीछे आ गए। जिस पर किन को गुस्सा आता है वो तेज़ी से कार को आगे बढ़ा लेता है। हाउ कहता है कि अरे अंकल मुझे छोड़कर कहाँ जा रहे हो? और सैन भी उसे कार रोकने का बोल रही होती है और कहती है कि तुम इतनी तेज़ कार क्यों चला रहे हो? अब मौसम भी काफ़ी बिगड़ने लगता है। वो कहती है कि मुझे कार ड्राइव करने दो, तो वो उसे कार ड्राइव करने के लिए दे देता है, लेकिन तभी अचानक कार का फ्यूल ख़त्म हो जाता है। अब सैन को तो अपने बेटे की टेंशन होने लगती है क्योंकि काफ़ी बारिश भी हो रही होती है। किन कहता है कि हमें जाकर होटल में रुकना चाहिए क्योंकि काफ़ी ठंड है। जिसके बाद वो लोग होटल में जाते हैं, लेकिन उनके पास कैश नहीं होता है और ऑनलाइन पेमेंट यहाँ पे हो नहीं रही होती है। लेकिन यहाँ पर सैन के पास थोड़ा कैश होता है तो वो कपल बनने की एक्टिंग करने लगते हैं और एक ही रूम बुक कर लेते हैं। इधर मिस्टर बो सैन को कॉल कर रहा होता है, लेकिन उसका कॉल नहीं लग रहा होता तो काफ़ी परेशान होता है और यहीं पर हाओ भी परेशान हो रहा होता है। मिस्टर बो हुआ से कहने लगता है कि तुम टेंशन मत लो, हम जल्दी तुम्हारी मॉम को ढूंढेंगे। लेकिन हुआ तो कहता है कि मुझे कोई टेंशन नहीं है क्योंकि वो मेरे डैड के साथ है। वो कहता है कि एक बॉडीगार्ड तुम्हारा डैड कैसे हो सकता है। इधर किन अपने लिए एक शर्ट लेकर आता है तो सैन कहने लगती है कि मुझे भी काफ़ी ठंड लग रही है क्योंकि मैं भी पूरा भीग चुकी हूँ, तो ये शर्ट मुझे दे दो। लेकिन किन देने से मना कर रहा होता है तो वो उसके क्लोज जाती है और उसे सीड्यूस करने के बहाने शर्ट छीन कर लेकर वॉशरूम में चली जाती है। जिसके बाद जब वो बात लेकर आती है तो किन बात लेने जाने लगता है तो वो उसे बताती है कि मैंने सारा हॉट वाटर यूज़ कर लिया है, तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं बचा है। तो बेचारे किन को ठंडे पानी से ही नहाना पड़ता है। जब वो बाहर आता है तो वो उसे बड़े ही ध्यान से देख रही होती है।
और सोचने लगती है कि ये अभी तक नहीं बदला। किन कहता है कि तुम मुझे इस तरह से घूर क्यों रही हो, तो वो कहती है कि तुम्हारी चेस्ट पे जो स्कार है ना वो काफ़ी डरावना है। जिसके बाद वो उसकी वीडियो बनाने लगती है, जो देखकर किन को काफ़ी गुस्सा आता है, उसे फ़ोन छीनने लगता है। लेकिन किन तो ज़्यादा ज़्यादा उसका वीडियो बना रही होती है और ऐसा शो करती है जैसे वो किसी का फ़ायदा उठा रहा हो, जिस पर किन को और भी ज़्यादा गुस्सा आता है। वो उसे फ़ोन छीन लेता है और उसकी लेग को पकड़कर उसका वीडियो बनाने लगता है। लेकिन सैन तो उसे बेड पर गिराकर उसके ऊपर ही चढ़ जाती है, लेकिन इस सब में वो दोनों काफ़ी क्लोज आ जाते हैं। तो किन कहता है कि लगता है तुम मेरा फ़ायदा उठाना चाहती हो, तो सैन तुरंत ही हट जाती हैं और फिर उसके फ़ोन का पासवर्ड पूछने लगती है वीडियो डिलीट करने के लिए। तो किन उसे पासवर्ड बता देता है। पासवर्ड सुनकर सैन को पास्ट का सीन याद आता है जब जब ग्रैंडमा उनकी फ़ोटोज़ क्लिक कर रही होती है और फ़ोटो देखने के लिए सैन को पासवर्ड चाहिए था, तो मिस्टर किन उसे काफ़ी डिफिकल्ट पासवर्ड बताता है जो कि उसे कुछ समझ नहीं आता। तो ग्रैंडमा उसे कहती है कि तुम कोई ईजी पासवर्ड रख लो, तो सैन बहुत ही ईजी पासवर्ड रखती है और वही पासवर्ड आज तक किन के मोबाइल में था। नेक्स्ट हमें मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है जहां पर वो मिस्टर किन के पास ही सोई होती है। किन उसका हाथ उठाता है और सोचने लगता है कि पता नहीं ये लड़की चाहती क्या है, और उठकर वहाँ से चले जाता है। नेक्स्ट सीन में वो कपड़े चेंज कर रही होती है, तभी यहाँ पर किन आ जाता है तो उसे डांटने लगती है कि तुम परमिशन के बिना कैसे आ सकते हो। किन कहता है कि सारी रात तुम मेरे गले लगकर सोई हो और अब तुम्हें परमिशन की पड़ी है, मैं तुम्हारे लिए ब्रेकफास्ट लेकर आया था। और वो उसे एक ड्रिंक देता है। वो पीने लगती है तो वो कहता है कि क्या तुम इसे सारा खा जाओगी, ये सब तुम्हारा नहीं है। सैन कहती है कि इस ड्रिंक में बाद में तुम्हें शुगर ही तो ऐड करना है। ये बात सुनकर वो काफ़ी हैरान होता है और कहता है कि तुम्हें कैसे पता कि मैं ड्रिंक में शुगर ऐड करके पीता हूँ। तो वो बोल देती है कि तुम्हारी पर्सनालिटी को देखकर ही पता चलता है। वो और कुछ भी पूछता तभी उसे कॉल आने लगती है जो कि माँ की कॉल होती है और उसकी आवाज़ सैन को भी सुनाई दे रही होती है, जिससे सैन बहुत ही दुखी हो जाती है। इधर माँ मिस्टर किन को बुला रही होती है कि मेरा बेटा तुम्हें काफ़ी मिस कर रहा है। नेक्स्ट सीन में रास्ते में वो किन से पूछने लगती है कि तुम्हारे कितने बच्चे हैं, क्या तुम्हारे दो बच्चे हैं, और पूछती है कि जिसका कॉल आया था क्या वो तुम्हारे बेटे की मॉम है। किन कहता है कि मुझे तो ऐसा लग रहा है कि तुम जलस हो रही हो। सैन कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। तो किन उसे हंसते हुए चिढ़ाने लगता है तो वो उसे बाइट करने लगती है। किन कहता है कि लगता है तुम पागल हो चुकी हो। तभी ड्राइवर ब्रेक लगाता है और सैन को चोट लग जाती है। किन इस पर गुस्सा करने लगता है और कहता है कि निकल जाओ कार से। सैन समझती है कि वो उसे कह रहा है तो वो निकलने लगती है। किन उसे रोकता है कि तुम कहाँ जा रही हो, मैं तो ड्राइवर को कह रहा था। और फिर बाहर निकल कर वो ड्राइवर को काफ़ी डांटने लगता है और उसे बाहर निकाल कर खुद ड्राइविंग करने लगता है और सैन से पूछता है कि तुम ठीक तो हो ना, लेकिन सैन तो अभी भी उस पर गुस्सा कर रही होती है कि तुम चुपचाप ड्राइविंग करो। इधर हम दोनों ट्विंस को देखते हैं जो डिसाइड कर रहे होते हैं कि वो डीएनए टेस्ट करवाएंगे और पता करेंगे कि एक्चुअल में दोनों के मॉम डैड एक ही है या नहीं। लेकिन तभी यहाँ पर हुआ के पास माओ के बेटे की कॉल आती है जो कि उसे बुली करने लगता है और उसे काफ़ी बातें सुनाने लगता है, उसे डरपोक वगैरह कहने लगता है, जिससे कि हुआ काफ़ी सैड हो जाता है। ये देखकर जीजी को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। वो कहता है कि तुम टेंशन मत लो, इन्हें तो मैं सबक सिखाऊंगा।
वो ऐसे तुम्हें बुली नहीं कर सकता। और वो खुद उससे बात करने लगता है और उससे कहता है कि अगर तुम्हें इतनी ही हिम्मत है तो यहाँ आकर दिखाओ, मैं भी देखता हूँ कि तुम मेरे भाई को कैसे बुली करते हो। और उसे काफ़ी ज़्यादा बातें सुनाता है जिससे कि वो खुद भी रोने लग जाता है। जिसके बाद चीची हुआ से कहता है कि अगर आगे से तुम्हें कोई भी बुली करे तो तुम सिर्फ मुझे बता देना। तभी असिस्टेंट आवाज़ देता है तो हुआ उसके साथ चले जाता है। और इधर चीची देखता है कि मॉम डैड साथ में है तो वो अपना मुंह छुपाने लगता है कि इन्हें पता ना चल जाए। वो फेस छुपा के अपने डैड के पास चले जाता है, लेकिन उसे नहीं पता होता कि उसकी मॉम ने उसे देख लिया है। सेन सोचने लगती है कि इसका बेटा तो बिल्कुल चीची की तरह लग रहा है, लेकिन चीची यहाँ से जल्दी से भाग जाता है। अब सर टकराने की वजह से उसे काफ़ी चक्कर आ रहे होते हैं तो मिस्टर किन उसे गोद में उठाकर ले जाता है। इधर चीची जाकर जल्दी से स्पाइडरमैन कॉस्ट्यूम पहन लेता है। जैसे ही मॉम डैड आते हैं तो पूछने लगता है कि मॉम को क्या हुआ है। किन कहता है कि तुम्हारी मॉम को चोट लग गई है और उसे बेड पर जाकर लिटाता है। चीची भी उनके पीछे जाता है तो सैन चीची को जाकर सोने के लिए कहती है, जिसके बाद किन उसकी केयर करने लगता है और उसे मिस्टर बो की कॉल आती है। मिस्टर बो पूछने लगता है कि रात को तुम कहाँ रही थी। सैन कहती है कि हम लोग होटल में रहे थे लेकिन हमने डिफरेंट रूम लिए थे। लेकिन यहाँ पर किन उसकी केयर कर रहा होता है लेकिन उससे वो इरिटेट हो रही होती है। कॉल रखने के बाद मिस्टर किन उससे कहने लगता है कि लगता है कि मिस्टर बो के साथ काफ़ी घुल मिल गई हो। सैन कहती है कि हाँ, मैं यही चाहती हूँ कि किन फैमिली के साथ जल्दी से एग्रीमेंट ख़त्म हो और मैं मिस्टर बो के साथ अपने रिलेशन को आगे बढ़ाऊँ। किन कहता है कि मुझे तो ऐसा लग रहा है कि तुम जलस फील कराने की कोशिश कर रही हो। सैन कहती है कि मैं तुम्हें कैसे भरोसा दिलाऊँ कि मुझे तुम्हें कोई भी इंटरेस्ट नहीं है। किन कहता है अच्छा, ये बात मैं उस लड़की के मुंह से सुन रहा हूँ जो सारी रात मेरे गले लगकर सोई है। जिस पर सैन उस पर गुस्सा करने लगती है, उसे अपने रूम से निकाल देती है। नेक्स्ट सीन में सैन चीजी को स्कूल छोड़ने के लिए जाती है तो उसकी टीचर उसे अंदर लेकर जाती है और उसे उसका रिपोर्ट कार्ड दिखाने लगती है कि तुम्हारा बेटा स्टडी में बहुत ही ज़्यादा वीक है। साथ ही ये भी कहती है कि वो काफ़ी ज़्यादा झगड़ा करता है, बहुत सारे पेरेंट्स की कंप्लेन आई है और कहने लगती है कि शायद तुम सिंगल पेरेंट हो, इस वजह से ये प्रॉब्लम हो रही है। जिस बात पर सैन को गुस्सा आता है और वो कहती है कि मेरे बेटे के साथ ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन टीचर कहने लगती है कि अगर आगे से कोई भी ऐसी प्रॉब्लम हुई या कंप्लेन आई तो हम आपके बेटे को स्कूल से निकाल देंगे। अब बाहर आकर सैन इस बारे में सोचकर काफ़ी परेशान होती है और अचानक वहीं पर बेहोश हो जाती है तो मिस्टर बो उसे हॉस्पिटल लेकर जाता है। डॉक्टर कहता है कि आपको रेस्ट की ज़रूरत है, लेकिन वो कहती है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तभी यहाँ पर किन भी आ जाता है। आते ही सैन उसे ऑर्डर देने लगती है कि मुझे काफ़ी भूख लग रही है, मेरे लिए कुछ लेकर आओ। लेकिन किन कहता है कि तुम्हारा बॉयफ्रेंड भी तो यहीं पर है, तुम उसे ही बोल दो। तो मिस्टर बो कहता है कि ठीक है, मैं कुछ लेकर आता हूँ। उसके जाने के बाद किन सैन पर गुस्सा करने लगता है कि तुम खुद का ख्याल नहीं रख सकती, तुम ऐसे कैसे कहीं पर भी फेंट हो गई, क्या तुम सही से चल भी नहीं सकती हो। जिस पर सैन भी उस पर गुस्सा करने लगती है, लेकिन उसे काफ़ी वीकनेस हो रही होती है। अब यहाँ पर नर्स उसे इंजेक्शन लगाने का कहती है तो वो काफ़ी डर रही होती है, जिस पर किन कहता है कि तुमने एक बेबी को बर्थ दिया है और तुम एक छोटे से इंजेक्शन से डर रही हो। जिस पर सैन को काफ़ी गुस्सा आता है। वो कहती है कि तुम्हें अंदाज़ा भी नहीं है कि मैंने किस कंडीशन में बर्थ दिया है।
यहाँ पर किन याद करने लगता है कि जब एक बार चलते चलते उसे टेबल लग गई थी तो लिटिल फूल ने उसके हेड पर टैप किया था, ये बोलकर कि ये मैजिक है, इससे तुम जल्दी ठीक हो जाओगे। तो प्रेजेंट में किन भी सैन के साथ ऐसा ही करता है, जो देखकर सैन काफ़ी इमोशनल हो जाती है कि ऐसा तो मैंने ही इसी के साथ किया था। तभी यहाँ पर मिस्टर बो भी आ जाता है, लेकिन वो काफ़ी इमोशनल होती है और कहती है कि अब मैं घर जाना चाहती हूँ। लेकिन यहाँ पर किन मिस्टर बो को कार में नहीं बिठाता और कहता है कि मैं तुम्हारा ड्राइवर नहीं हूँ, तुम खुद से चले जाना। यहाँ पर सैन मिस्टर बो से कहने लगती है कि क्या तुम मेरा एक काम कर सकते हो, क्या तुम मेरे बेटे के लिए एक ट्यूटर अरेंज कर सकते हो, वो स्टडी में काफ़ी वीक है। मिस्टर बो कहता है कि ठीक है, तुम टेंशन मत लो, मैं कर दूंगा। इधर हम सू को देखते हैं जो कि ग्रैंडपा से सैन की शिकायत कर रही होती है कि उसने मुझे जेल भेजा था, जो सुनकर ग्रैंडपा को भी गुस्सा आता है। वो कहता है कि मैं सैन की क्लास लगाऊंगा और सू मन में सोच रही होती है कि उस सैन से तो मैं ज़रूर बदला लूँगी। जिसके बाद सू मिस्टर बो की सिस्टर मैंग से मिलने के लिए जाती है और उसे कहती है कि हमें कुछ ऐसा करना चाहिए जिससे कि हम सैन की रेपुटेशन ख़राब कर सकें, और दोनों ही प्लानिंग करने लगती हैं। इधर मिस्टर किन सैन से कहता है कि मेरे बेटे का ट्यूटर बहुत अच्छा है, तो तुम भी उसी को हायर कर लो। तो इसके लिए सैन मान जाती है। जिसके बाद सैन घर पर पहुंचती है। वो चीची के पास जाती है तो चीची अपनी मॉम के लिए परेशान होने लगता है और कहता है कि कोई भी अगर आपको तंग करेगा तो मैं उससे फ़ाइट करूँगा। लेकिन सैन उसे समझाती है कि तुम्हें अब स्कूल में फ़ाइट नहीं करना है और तुम्हें ग्रेड्स भी अच्छे लाने होंगे, जिसके लिए मैं तुम्हारे लिए एक ट्यूटर भी अरेंज कर रही हूँ, तो तुम्हें ऑनलाइन बहुत ज़्यादा स्टडी करनी पड़ेगी। जिसके बाद जब ट्यूटर उसकी ऑनलाइन क्लास लेती है तो वो तो देखकर हैरान हो जाती है कि ये तो बिल्कुल उसके दूसरे स्टूडेंट हुआ की तरह दिख रहा है। तो यहाँ पर चीची उन्हें बता देता है कि एक्चुअल में हम दोनों ट्विंस हैं, लेकिन हमारे मॉम डैड अलग रह रहे हैं, प्लीज़ आप मॉम को ये बात मत बताना। जिसके बाद ये दोनों ट्विंस मिलते हैं, आपस में डिस्कस कर रहे होते हैं। यहाँ पर चीची कहता है कि मुझसे तो बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं की जाती है, लेकिन हुआ स्टडी में काफ़ी अच्छा होता है। लेकिन हुआ इस बात से परेशान होता है कि मेरी मॉम मुझे छोड़कर क्यों चली गई थी, और वो चीची से कहता है कि तुम टेंशन मत लो, मैं पढ़ाई में तुम्हारी हेल्प कर दूंगा। जिसके बाद मिस्टर किन सैन को देखने के लिए आता है। तभी यहाँ पर चीची स्पाइडरमैन के कॉस्ट्यूम में उसके सामने आ जाता है। हम देखते हैं कि यहाँ पर सू भी आई होती है और सोचती है कि यही मौका है मिस्टर किन को फंसाने का, और उसकी ड्रिंक में कुछ मिक्स कर देती है। जब मिस्टर किन उस ड्रिंक को पीता है तो उसकी तबीयत बिगड़ने लगती है। सू उसके पास आती है और कहती है कि मैं आपको रूम तक छोड़ देती हूँ। रूम में जाकर वो उसकी पल्स चेक करने के बहाने क्लोज होने लगती हैं। किन कहता है कि मैंने तो अपनी मेडिसिन भी नहीं ली है, फिर मुझे इतना हॉट क्यों फील हो रहा है। फिर वो सू पर शक करने लगता है कि ज़रूर तुमने ही मेरी ड्रिंक में कुछ मिलाया है। लेकिन सू तो यहाँ उसे सीड्यूस करने की कोशिश कर रही होती है, लेकिन तभी यहाँ पर चीची पहुँच जाता है और उसे ऐसा करने से रुकता है और उसके बैग को उठाकर फेंकने लगता है, जिसमें से एक मेडिसिन गिरती है। यहाँ पर किन को लगता है कि शायद वो चीची को हर्ट करेगी, तो वो उसे प्रोटेक्ट करने लगता है और उसे लेकर जाने लगता है। रास्ते में चीची कहता है कि ऐसा लग रहा है कि आपकी तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन किन उससे कहता है कि तुम अपनी मॉम के पास जाओ। वो जाने लगता है, लेकिन तभी यहाँ पर सैना जाती है और वो तो किन के ऊपर भिड़ी जाती है कि तुमने मेरे बेटे के साथ कुछ किया है, लेकिन उसकी तबीयत तो काफ़ी ख़राब होती है। तभी चीची कहने लगता है कि मॉम उन्होंने मेरे साथ कुछ भी नहीं किया है, बल्कि उन्होंने तो मेरी जान बचाई है। लेकिन सैन किन से कहने लगती है कि मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि मेरे बेटे से दूर रहो।
और वो चीची से कहने लगती है कि तुम जाकर पढ़ाई करो, मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि तुम्हें अच्छे मार्क्स लेकर आना है। तो वो अंदर चला जाता है, जिसके बाद वो किन को मारने लगती है। वो इतनी ज़ोर से मारती है कि उसकी चेस्ट से ब्लड आने लगता है। किन कहने लगता है कि ये सब कुछ तुम्हारी कज़न सू की वजह से हुआ है। वो उसे पकड़ लेता है और कहता है कि तुम्हारी कज़न ने जो किया है उसका प्राइस तुम्हें पे करना होगा।
और उसे किस करने लगता है, लेकिन वो उसे दूर हटाती है और उठकर फिर से उसे मारने लगती है। अब किन की तबीयत काफ़ी ख़राब होती है, वो उठकर जाने लगता है लेकिन गिर जाता है, जो देखकर सैन काफ़ी परेशान हो जाती है, उसे उठाने की कोशिश करती है लेकिन वो नहीं उठ रहा होता। तो वो नैनी से कहती है कि इसे रूम में लेकर जाना है, जिसके बाद सैन उसे रूम में लेकर जाती है, उसका फीवर चेक करती है तो उसे हाई फीवर होता है। अब उसे कुछ समझ नहीं आ रहा होता तो वो अपने उसी मास्टर चैन को कॉल करती है जिसने कि उसे डिटॉक्सीफाई किया था। वो वीडियो कॉल पर उसकी कंडीशन दिखाने लगती है तो मास्टर चैन उसे देखकर ही बता देता है कि ज़रूर ये किसी के ट्रीटमेंट के लिए अपने ब्लड का यूज़ कर रहा है। हो सकता है कि वो किसी बेबी को वार्म करने के लिए ये कर रहा हो, क्योंकि ये काम सिर्फ उसी के लिए होता है। तो यहाँ पर सैन उससे रिक्वेस्ट करने लगती है कि क्या तुम आकर इसे ट्रीट कर सकते हो, लेकिन वो साफ मना कर देता है। और यहाँ पर हमें फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है। एक्चुअल में इनका ये रूल होता है कि ये किसी वेल्दी फैमिली के घर पर जाकर ट्रीट नहीं करते हैं। तो यहाँ पर उसका मास्टर सैन के ट्रीटमेंट के लिए भी मना कर रहा होता है, लेकिन वो बड़ी मुश्किल से अपने मास्टर को मनाता है कि वो मेरी सिस्टर है और उसकी जान खतरे में है, तब जाके उसका मास्टर मानता है। तो अब प्रेजेंट में वो सैन से कह रहा होता है कि मैं अपनी आइडेंटिटी को रिवील नहीं कर सकता, वरना मुझे मेडिसिन ग्रुप से निकाल दिया जाएगा। तो सैन कहती है कि ठीक है, तुम फिक्र मत करो, तुम्हारे बारे में किसी को भी नहीं पता चलेगा। जिसके बाद किन के मोबाइल पर कॉल आने लगती है जो कि माओ की होती है, जो कि सैन अटेंड कर लेती है। तो वो सैन से पूछने लगती है कि तुम कौन हो, तो सैन बताती है कि मैं मिस्टर किन की फ्रेंड हूँ, लेकिन मिस्टर किन अभी आपसे बात नहीं कर सकते हैं, जो सुनकर तो माओ काफ़ी परेशान हो जाती है। जिसके बाद किन अपने सपने में अपनी वाइफ लिटिल फूल को देख रहा होता है और सैन उसे मेडिसिन दे रही होती है, तो उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है कि प्लीज़ लिटिल फूल मुझे छोड़कर मत जाओ। जो सुनकर सैन को तो बहुत ही गुस्सा आता है, वो उसके मुंह पर ही सारा पानी फेंक देती है। किन भी उस पर गुस्सा करने लगता है कि आखिर तुम चाहती क्या हो। तभी वो रियलाइज़ करता है कि वो ठीक हो गया है, तो वो कहता है कि आखिर इस मेडिसिन से मैं ठीक कैसे हो गया, तुमने मुझे कैसे ठीक किया है। तो वो कहने लगती है कि मैंने मेडिसिन के बारे में पढ़ा है। किन कहता है कि तुम झूठ बोल रही हो। सैन कहती है कि मैं सच कह रही हूँ, जिस टाइप की तुम मेडिसिन ले रहे हो वो किसी चाइल्ड को वार्म करने के लिए ले रहे हो। तो किन कहता है कि हाँ, मेरे बेटे को ट्रीट करने के लिए मैं ये सब कुछ कर रहा हूँ। मैं जानता हूँ कि इससे मेरी जान को भी खतरा है, लेकिन मेरा नेक्स्ट सक्सेसर तो मेरे बेटे को ही बनना है, जिसके लिए मुझे ये सेक्रीफाइस तो करना ही होगा। इसलिए तुम मुझे मास्टर चैन के बारे में बता दो। लेकिन सैन नहीं बता रही होती और कहने लगती है कि जब तुम बेहोश थे तुम्हारी वाइफ का कॉल आया था। वो कहता है कि तुम्हारे कहने का मतलब क्या है। वो कहती है कि उसे कोई गलतफहमी हो गई होगी तो तुम उससे बात कर लो, और जाने लगती है। तो उसे पकड़ कर कहता है कि मुझे लग रहा है कि तुम काफ़ी जेलस हो रही हो। वो कहती है कि मैं क्यों जेलस होंगी भला। फिर वो उसे बताने लगता है कि शायद तुम्हारी कज़न सू ने मुझे ड्रग दिया था। तो वो कहती कि ठीक है, मैं इस बारे में इन्वेस्टिगेशन कर लूँगी। जिसके बाद किन अपने असिस्टेंट के पास जाता है और उसे कहता है कि हमें सू को ढूंढना है, मुझे उससे अपना हिसाब चुकाना है। इधर हम देखते हैं कि सू से मिस्टर किन तो फंसा नहीं, तो उसने मिस्टर हाउ को फंसा लिया होता है। वो मिस्टर हाउ के साथ होती है। तो गार्ड सीधे उनके पास पहुंच जाते हैं। हाउ गुस्सा करने लगता है कि ये तुम लोग क्या कर रहे हो।
असिस्टेंट कहता है कि हमें तुम्हारे अंकल ने भेजा है, वो भी बाहर है। अब दोनों को अंकल के पास लेकर आते हैं। तो यहाँ पर किन सू के बैग से वो मेडिसिन निकाल कर उसे पिला देता है और कहता है कि तुमने मुझे यही मेडिसिन दी थी ना। अब उसे लेने के बाद तो सू काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है क्योंकि वो वो मेडिसिन नहीं थी जो उसने किन को दी थी, और वो किन से भी रिक्वेस्ट करने लगती है कि मैंने तुम्हें ये मेडिसिन नहीं दी थी, मुझे जाने दो। बेचारा हाउ तो दंग ही रह जाता है कि यह किस तरह की लड़की है जो मेरे अंकल के साथ भी सेट होने की कोशिश कर रही थी और मेरे साथ भी। किन अपने नेफ्यू से कहता है कि तुमने इसका असली चेहरा देख लिया ना। तभी यहाँ पर सू की हालत भी बिगड़ने लगती है, उसकी हालत भी बिल्कुल लिटिल फूल की तरह होने लगती है, उसकी पूरी बॉडी पर स्कार होने लगते हैं। किन नोटिस करता है कि ये स्कार तो बिल्कुल लिटिल फूल की तरह है, तो उससे पूछने लगता है कि क्या ये स्कार इस पॉइजन की वजह से तुम्हारी बॉडी पर आए हैं। और ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। इधर सन चीची को रिसीव करने के लिए स्कूल जाती है, लेकिन एक्चुअल में वो तो हुआ होता है क्योंकि दोनों ही भाई रिप्लेस हो गए थे, क्योंकि चीची स्टडी में अच्छा नहीं था और हुआ काफ़ी अच्छा था। तो हुआ ने कहा था कि मैं तुम्हारी जगह एग्ज़ाम दे दूँगा ताकि मॉम तुमसे नाराज़ ना हो। लेकिन यहाँ पर सैन तो अपने बेटे से कह रही होती है कि तुम्हें मार्क्स की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, अगर तुम्हारे कम मार्क्स भी आए तो भी मैं तुमसे प्यार ही करूँगी। जिसके बाद ग्रैंडपा ने सैन को मिलने के लिए बुलाया होता है। ग्रैंडपा उससे पूछते हैं कि तुम्हारा बेटा कहाँ है। सैन बताती है कि उसके एग्ज़ाम्स चल रहे हैं, वो स्टडी पर ध्यान दे रहा है। यहाँ पर ग्रैंडपा उससे कहने लगते हैं कि अगर चीची के मार्क्स अच्छे नहीं आए तो हम उसे फैमिली स्टेटस नहीं देंगे, हम उसे एक नाजायज़ औलाद ही समझेंगे। जिस पर सैन कहती है कि वो मेरा बेटा है, अगर वो फेल भी हो जाए तो मुझे इस बात से कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ग्रैंडपा कह रहे होते हैं कि वो ऐसे बच्चे को अपनी फैमिली का सक्सेसर नहीं बना सकते। सैन के डैड ग्रैंडपा को ऐसी बातें करने से मना करते हैं, लेकिन ग्रैंडपा कहते हैं कि वो अपनी फैमिली का सक्सेसर एक इंटेलिजेंट बच्चे को बनाना चाहेंगे, ना कि चीची जैसे वीक बच्चे को। और साथ ही यहाँ पर वो सू की भी साइड लेने लगते हैं कि तुमने सू के साथ अच्छा नहीं किया और अगर तुम शादी नहीं करती हो तो मैं सू के बच्चे को ही नेक्स्ट सक्सेसर बनाना चाहूँगा। तभी यहाँ पर गार्ड आकर बताता है कि मिस सू बाहर अजीब सी हरकतें कर रही है, सभी देखने जाते हैं तो यहाँ पर सू ड्राइवर के साथ किसिंग वगैरह करने की कोशिश कर रही होती है क्योंकि उस मेडिसिन की वजह से वो काफ़ी हॉट फील कर रही होती है। यहाँ पर ग्रैंडपा उसे देखकर काफ़ी एम्बेरस होते हैं। सैन कहने लगती है कि आप हमेशा ही मुझे बातें सुनाते रहते हो, लेकिन आप इसे देख लो, मेरा कैरेक्टर इससे तो अच्छा ही है। यहाँ पर ग्रैंडपा इस चीज़ का इल्ज़ाम भी सैन पर लगाने लगते हैं। तो सैन कहती है कि इससे मेरा कोई भी लेना देना नहीं है, आप हर चीज़ का इल्ज़ाम मुझ पर मत लगाया करो। और वो गार्ड से पूछने लगती है कि ये किसके साथ आई थी, तो गार्ड बताता है कि ये किन फैमिली की कार में आई थी। सैन कहने लगती है कि बस इसीलिए मैं किन फैमिली से कोई भी रिलेशन नहीं रखना चाहती हूँ। लेकिन ग्रैंडपा कहने लगते हैं कि हमें किन फैमिली से रिलेशन रखना ही होगा, यही हमारे बिजनेस के लिए अच्छा होगा। और कहते हैं कि मैं चीची के टीचर से बात कर लेता हूँ। जब वो चीची की टीचर को कॉल करते हैं तो टीचर तो उसकी काफ़ी तारीफ़ें करने लगती है, उसका आईक्यू लेवल काफ़ी बढ़ चुका है और उसने सारे एग्जाम्स भी क्लियर कर लिए हैं। जो सुनकर ग्रैंडपा तो बहुत हैरान हो जाते हैं और सैन भी शॉक्ड हो जाती है कि मेरे बेटे को इतना ज़्यादा तो कुछ आता जाता नहीं था और टीचर उसकी इतनी तारीफ़ें कर रही है, ये कैसे पॉसिबल हो सकता है। फिर सोचती है कि हो सकता है कि उस ट्यूटर की वजह से हुआ हो। अब वो लोग काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं। जिसके बाद सैन चीची के पास जाती है जो उसे रिपोर्ट कार्ड दिखाता है, जिसे देखकर वो काफ़ी खुश होती है और कहती है कि मैं तुम्हें एक गिफ्ट दूंगी।
लेकिन एक्चुअल में वो हुआ था। तो वो कहने लगता है कि मुझे एक रेबिट बनी चाहिए और उसे रेबिट बनी ही चाहिए था जो कि माओ के बेटे ने डिस्ट्रॉय कर दिया था। वो कहती है कि ठीक है मैं तुम्हें बनी दे दूँगी। तो वो कहता है कि मुझे ये बनी अपने लिए नहीं बल्कि मिस्टर किन के बेटे के लिए चाहिए, मैं उसे ये गिफ्ट करना चाहता हूँ। तो सैन उस बनी को गिफ्ट करने के लिए मिस्टर किन के पास जाती है कि मैं तुम्हारे बेटे को ये गिफ्ट देने आई हूँ क्योंकि मेरा बेटा यही चाहता था और वैसे भी तुम्हारी उस ट्यूटर की वजह से मेरे बेटे के मार्क्स काफ़ी अच्छे आए हैं। ये बोलकर वो जाने लगती है, लेकिन असिस्टेंट देखता है कि ये तो वैसा ही रेबिट बनी है जैसा कि लिटिल फुल बनाया करती थी, जो देखकर मिस्टर किन भी लिटिल फुल को याद करता है और काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाता है और वो सैन के पीछे भागता है और उससे पूछने लगता है कि बताओ कि ये रेबिट बनी तुम्हें कहाँ से मिला। वो कहती है कि ये बस एक गिफ्ट है। वो कहता है कि नहीं, तुम मुझे ये बताओ कि ये तुम्हें मिला कहाँ से, मुझे इन्फॉर्मेशन चाहिए कि तुमने ये कहाँ से लिया है। सैन कहती कि पहले तुम मुझे ये बताओ कि तुम इतना क्यूरियस क्यों हो रहे हो और उसे ढूंढने की कोशिश क्यों कर रहे हो जहाँ से मैंने ये लिया है। लेकिन किन कहता है कि तुम मेरे साथ बहस मत करो और फिर उस मेडिसिन के बारे में भी पूछने लगता है कि मुझे उस मेडिसिन के बारे में बताओ जो तुम्हारी कज़न के पास थी, क्या पहले उस मेडिसिन को किसी और ने भी लिया है। सैन कहती है कि तुम किस मेडिसिन की बात कर रहे हो। वो बताता है कि ऐसी मेडिसिन जिसे लेने से पूरी बॉडी पर रेड मार्क्स हो जाते हैं। सैन कहती है अच्छा तो वो मेडिसिन सू ने किसे दी है। किन कहता है कि वो मेडिसिन उसने किसी को नहीं दी है बल्कि उसे लेने से उसकी बॉडी पर रेड मार्क्स हो गए थे। तो सैन कहती कि मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता। किन कहता है कि ठीक है मुझे उसका पता बता दो जहाँ से तुमने ये रेबिट लिया है, मैं तुम्हें सिर्फ तीन दिन का टाइम दे रहा हूँ वरना मैं तुम्हारे ग्रैंडपा से बात करके मेरी नेफ्यू के साथ ही तुमसे करवा दूंगा। सैन कहती है कि लगता है कि तुम पागल हो गए हो। इधर डीएनए टेस्ट की रिपोर्ट आ जाती है और दोनों को क्लियर हो जाता है कि एक्चुअल में वो दोनों ट्विंस हैं और ये दोनों उनके रियल मॉम डैड हैं। अब ये जानकर चीची तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और कहता है कि मैं इस बारे में मॉम को बताऊंगा, लेकिन हुआ उसे मना करने लगता है कि पहले भी मॉम मुझे छोड़कर चले गए थे, हो सकता है कि ये जानने के बाद वो फिर से मुझे छोड़कर चले जाए, लेकिन मैं ऐसा नहीं चाहता हूँ, इसी बहाने मैं उन्हें देख तो रहा हूँ वरना वो मुझसे फिर से दूर चली जाएंगी। इधर सैन ये सोच के सैड हो रही होती है कि किन ने अभी तक मुझे नहीं पहचाना, तीन साल तक मैं उसके साथ रही लेकिन वो पहचान नहीं पा रहा कि मैं उसकी वाइफ हूँ और एक रैबिट बनी को लेकर वो इतना ज़्यादा इमोशनल क्यों हो रहा था।
तभी उसे किसी का मैसेज आता है कि मुझे पता है कि तुम्हारे ट्विंस हैं, मतलब वो उसे ब्लैकमेल कर रहा होता है। सैन को समझ नहीं आता कि आखिर ये कौन हो सकता है। इधर किन अभी भी उस रैबिट को देखकर इमोशनल हो रहा होता है। फिर वो अपने एक फ्रेंड मिंग को कॉल करता है और उसे कहता है कि मैं तुम्हें एक लड़की की फ़ोटो सेंड कर रहा हूँ, तो तुम्हें पता लगाना है कि वो कहाँ पर है। मिंग सोचता है कि ऐसी कौन सी लड़की है जिसमें मिस्टर केन इंटरेस्ट ले रहा है। जिसके बाद इधर जब हुआ आता है तो कहने लगता है कि मुझे पता चला है कि मेरे फ्रेंड ने मेरे लिए एक गिफ्ट भेजा है, तो वो कहाँ पर है। असिस्टेंट उसे रोक रहा होता है कि तुम्हारे डैड की आज तबीयत ठीक नहीं है तो उन्हें परेशान मत करो, लेकिन हुआ अपने डैड के पास जाता है और देखता है कि वो रेबिट बनी उसके डैड के पास है। वो उसे ले लेता है और कहने लगता है कि उस गंदे बच्चे ने मेरे पहले रेबिट को डिस्ट्रॉय कर दिया था, लेकिन अब मैं इसे संभाल कर रखूँगा, इसके साथ ही सोऊंगा, इससे मुझे मॉम की याद कम आएगी क्योंकि उन्होंने अपने हाथों से इसे बनाया है। लेकिन यहाँ पर केन अपने बेटे की बातें सुनकर समझ रहा होता है कि शायद सैन मेरे बेटे को बहकाने की कोशिश कर रही है। इधर हम सैन को देखते हैं जो कि चीची के पेपर्स चेक करने लगती है और राइटिंग को देखकर सोचती है कि ये तो चीची की राइटिंग नहीं है।
तो वो चीची से कुछ क्वेश्चंस पूछने लगती है जिसके आंसर चीची को नहीं आते हैं। जो देखकर सैन उससे पूछने लगती है कि तुम्हें इनके आंसर क्यों नहीं आ रहे, तुमने तो ये सब एग्जाम में लिखा था ना। तो चीची काफ़ी बहाने बनाने लगता है, लेकिन सैन कहती कि अगर कोई सीक्रेट है तो तुम मुझे बता दो, जिस पर वो बता देता है कि मेरे एग्ज़ाम देने में मेरे किसी और ने हेल्प की है। सैन पूछती है कि तुम मिस्टर किन के बेटे की बात कर रहे हो, तो वो हाँ कहता है। तो सैन कहती है कि आज के बाद से तुम उनसे मिलने नहीं जाओगे, और सोचने लगती है कि मिस्टर किन का बेटा मेरे बेटे के साथ अच्छा नहीं कर रहा है। नेक्स्ट सीन में सैन रेडी हो रही होती है और किन बेचारा पीछे पोछे लगा रहा होता है। किन पूछने लगता है कि तुम ऑक्शन में क्यों जा रही हो, क्या वहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट है? लेकिन सैन उसे कुछ नहीं बताती और कहती है कि ऐसे तुम मेरे ड्राइवर और बॉडीगार्ड नहीं रहोगे। किन वजह पूछता है तो वो कहती है कि कोई वजह नहीं है और वहाँ से मिस्टर बो के साथ चली जाती है। जब वो लोग अंदर जाते हैं तो यहाँ पर बो की सिस्टर बताने लगती है कि अंदर कुछ प्रॉब्लम हुई है, मिस्टर मिंग और मिस्टर हाउ के बीच में झगड़ा चल रहा है। एक्चुअल में मिस्टर हाउ की गर्लफ्रेंड अब मिस्टर मिंग के साथ थी और इसी बात पर वो लोग लड़ रहे होते हैं। मिस्टर बो जाकर पूछने लगता है कि किस बात का झगड़ा चल रहा है, तो हाउ कहता है कि मिस्टर मिंग ने मेरी गर्लफ्रेंड चुराने की कोशिश की है। लेकिन फिर वो मिंग से कहने लगता है कि तुम क्या समझते हो, इस लड़की को तो मैंने पहले से ही छोड़ दिया था, वो देखो मेरी रिसेंट फियांसी आ चुकी है। वो सैन की तरफ इशारा करके कहता है, लेकिन यहाँ पर सू कहने लगती है कि ये तुम्हारी फियांसी तो बन चुकी है, लेकिन इसका ऑलरेडी एक बेटा है। लेकिन हाउ हंसते हुए कहने लगता है कि मुझे इस बात की कोई भी परवाह नहीं है, मुझे तो बस इस बात की परवाह है कि हमारा बिजनेस अच्छे से चलता रहे। लेकिन इस बात पर सैन को काफ़ी गुस्सा आता है, वो उसे एक थप्पड़ लगाती है और यहाँ पर मिंग भी हाउ को मारने लगता है तो सू उसे संभालने लगती है। लेकिन हाउ उससे कहता है कि तुम मुझे टच भी मत करो, जब से तुम्हारी बॉडी पर ये स्कार्स आए हैं मुझे तुमसे नफरत होने लगी है। यहाँ पर मिंग कहने लगता है कि मिस्टर हाउ तो किन फैमिली में एक धब्बा है। जिसके बाद वो सैन से कहता है कि तुम मेरे साथ अंदर चलो, मैं तुमसे कुछ बात करना चाहता हूँ। तो उसके साथ अंदर चली जाती है और पूछती है कि तुम्हें मुझसे क्या काम है। यहाँ पर वो उसे एक फ़ोटो दिखाता है और कहता है कि मिस्टर किन इस अगली लड़की को ढूंढना चाहता है। एक्चुअल में वो सैन की ही फ़ोटो होती है जब वो उसकी वाइफ थी, और मिंग ने पता कर लिया होता है कि एक्चुअल में सैन ही लिटिल फूल है। सैन कहने लगती है कि तुम क्या चाहते हो। मिंग कहता है कि तुम बताओ कि तुम क्या चाहती हो, तुम जैसा बोलोगी मैं वैसा ही करूँगा। तो सैन कहती है कि मैं उसे नहीं बताना चाहती कि मैं जिंदा हूँ। तो मिंग उसकी बात मान जाता है। जिसके बाद जब सैन बाहर निकलती है तो उसको कुछ स्प्रे कर देती है, जिसकी वजह से उसे चक्कर आने लगते हैं। जिसके बाद वो लोग उस पर वाटर स्प्रे करने लगते हैं। यहाँ पर मिस्टर बो उसे प्रोटेक्ट करने के लिए आता है, लेकिन तभी यहाँ पर किन भी पहुँच जाता है और कहता है कि तुम इससे दूर रहो, मैं इसका बॉडीगार्ड हूँ तो मैं ही इसे प्रोटेक्ट करूँगा। और वो उसे उठाकर वहाँ से ले जाता है। अब सैन को फीवर होता है तो वो उसे बात दिलाने लगता है, लेकिन सैन उससे कहती है कि तुम यहाँ से चले जाओ। जिसके बाद मिस्टर किन मिंग से पूछता है कि तुमने उस लड़की के बारे में पता किया, तो मिंग कहता है कि उसे मिस हुए पाँच साल हो चुके हैं, इतना आसान नहीं है। और पूछता है कि क्या वो तुम्हारी एक्स वाइफ थी, तो किन कहता है कि हाँ, लेकिन ग्रैंडमा ने मुझे उसकी केयर करने के लिए कहा था, इसीलिए उसे ढूंढ रहा हूँ। यहाँ पर मिंग उसे और ज़्यादा क्वेश्चन करने लगता है, लेकिन किन कहता है कि तुम इतना क्यूरियस क्यों हो रहे हो, मैंने तुमसे जो काम कहा है बस वो करो। जिसके बाद किन फिर से सैन के पास आता है और उससे बात करने की कोशिश करता है, उससे पूछने की कोशिश करता है कि मुझे उस लड़की के बारे में बताओ जिसने ये रेबिट बनी बनाया था, तुम उसे कैसे जानती हो, क्योंकि मुझे अच्छे से पता है कि वो किसी लड़की ने बनाया है।
सैन कहती कि तुम मुझसे ये बात क्यों कर रहे हो। वो कहता है कि मुझे उसकी प्रोटेक्शन के लिए कहा गया था।
जो सुनकर सैन को और भी बुरा लगता है। सैन कहती है कि उसकी ऑलरेडी शादी हो चुकी है, तुम्हें उसे ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, वो बहुत खुश है। लेकिन ये सब बोलते हुए वो काफ़ी ज़्यादा सैड हो रही होती है। तभी किन नोटिस करता है कि उसकी तबीयत फिर से ख़राब हो रही है, उसे फिर से फीवर चढ़ रहा है, तो उसे फिर से बात दिलाने के लिए लेकर जाता है। तभी यहाँ पर उसे माओ की कॉल आती है जो कहती है कि मेरे बेटे की तबीयत ठीक नहीं है, तुम जल्दी से उससे मिलने आओ। लेकिन किन उसकी बात नहीं सुन रहा होता है क्योंकि इधर सैन की तबीयत काफ़ी बिगड़ रही होती है, ऊपर से जिद कर रही होती है कि मुझे इस बाथ टब से बाहर निकालो। लेकिन किन उससे कहता है कि तुम्हें यहीं पर बैठना पड़ेगा वरना तुम्हारा टेम्परेचर डाउन नहीं होगा। और इधर माँ का बेटा बोल रहा होता है कि क्या मेरी अंकल से बात नहीं हो सकती। इधर सैन फिर से मिस्टर किन से सारे काम करवा रही होती है और उससे पूछने लगती है कि वो लड़की कौन थी जिसकी उस टाइम पर कॉल आई थी। तो वो कहता है कि तुम मेरी फैमिली की बहू बनने वाली हो तो तुम्हें सारे रिलेटिव्स के बारे में पता चल ही जाएगा। ये बोलकर वो चला जाता है। उसके जाने के बाद सैन सोचने लगती है कि इसके बेटे को कोल्ड रेस है, मुझे उसे जाकर देखना चाहिए क्योंकि उसे उस पर शक हो रहा होता है। इधर हम हुआ को देखते हैं जो कि सीढ़ियों से उतरते टाइम स्लिप हो जाता है। तभी यहाँ पर केन और सैन दोनों ही पहुँच जाते हैं। यहाँ पर सैन मिस्टर केन के बेटे को देखकर काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाती है कि ये तो बिल्कुल चीची की तरह दिखता है। यहाँ पर मिस्टर केन उससे पूछने लगता है कि तुम इतनी रात को यहाँ पर क्यों आई हो। तो सैन कहती है कि तुम मेरे घर में ही रहकर मुझसे पूछ रहे हो कि मैं इस साइड पर क्यों आई हूँ और तुम्हें अपने बेटे का ख्याल रखना चाहिए। स्टेयर्स पर क्लियर नज़र आ रहा है कि किसी ने यहाँ पर कुछ लगाया है। तो मिस्टर केन मैट को बुलाता है, लेकिन मैट कहने लगती है कि ऐसा तो कुछ भी नहीं लग रहा है। लेकिन सैन कहती है मुझे पक्का यकीन है कि कुछ तो गड़बड़ ज़रूर है। जिसके बाद मिस्टर किन फिर से मिंग से मिलता है, उससे पूछता है कि क्या तुम्हें इस लड़की के बारे में पता चला। मिंग पूछता है कि तुम अपनी एक्स वाइफ को ढूंढ रहे हो, लेकिन अगर उसकी शादी हो चुकी होगी तो क्या करोगे। तो किन कहता है कि मैं उसका डिवोर्स करवा दूंगा। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि माओ अपने बेटे के साथ यहाँ पर पहुंच जाती है। असिस्टेंट कहता है कि आपको किसी होटल में रुकना चाहिए क्योंकि मिस्टर किन यहाँ पर नहीं है, वो किसी काम से गए हैं। लेकिन वो कहती है कि मैं तो यहीं पर स्टे करूँगी। इधर हुआ माँ और उसके बेटे को देख लेता है तो वो तुरंत ही अपने भाई चीची को कॉल करता है, उस बारे में बता देता है कि वो बैड वुमन और उसका बेटा आ गया है। तो चीची कहता है कि तुम टेंशन मत लो, मैं आता हूँ तुम्हारे पास। और चीची उसके पास पहुँच जाता है। तभी यहाँ पर कोई हुआ को किडनैप करने के लिए आता है, लेकिन चीची देख लेता है और वो उसकी अच्छे से पिटाई कर देता है और दोनों ही उसे बांध देते हैं। जिसके बाद हुआ मिंग को कॉल करके बुलाता है। मिंग कहता है कि तुमने इसके साथ क्या किया है। वो बता देते हैं कि ये हमें किडनैप करने के लिए आए थे, लेकिन यहाँ पर मिंग उन दोनों बच्चों को एक जैसा देखकर काफ़ी शॉक्ड हो जाता है। इधर माओ मिस्टर किन का वेट कर रही होती है और असिस्टेंट भी मिस्टर किन को कॉल करके बता देता है कि माओ आई हुई है। तो किन उससे मिलने के लिए जाता है तो उससे क्लोज होने की कोशिश करती है, लेकिन असिस्टेंट दूर हटा देता है। माओ का बेटा किन को हग कर लेता है और माओ कहने लगती है कि ये तो मैं बहुत ही मिस कर रहा था। लेकिन किन माओ को डांटने लग जाता है कि तुम्हें यहाँ पर आने की ज़रूरत नहीं थी। दूर से हुआ और चीची उन लोगों को देख रहे होते हैं तो चीची हुआ से कहने लगता है कि तुम्हें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हारा भाई हूँ और तुम्हें प्रोटेक्ट करूँगा। और चीची नीचे जाता है तो मिस्टर किन उससे कहने लगता है कि हुआ तुम नीचे क्यों आए हो।
कहता है कि मैंने सुना है कि मेरा कज़न आया है तो मैं उसके साथ खेलने आया हूँ, लेकिन उसका कज़न तो नौटंकी करने लगता है कि मुझे हुआ से डर लगता है, ये मुझे बुली करता है। लेकिन यहाँ पर चीची तो अच्छे से उन लोगों को जवाब देता है, जो देखकर वो लोग भी काफ़ी शॉक्ड हो जाते हैं और चुपचाप वहाँ से चले जाते हैं। और इधर चीची की जगह हुआ मोम के पास पहुँच जाता है। इधर जब चीची लेटा होता है तो किन सोचता है कि आज हुआ काफ़ी डिफरेंट लग रहा है और वो उसे किस करता है, जिसके बाद असिस्टेंट आकर किन को बताता है कि एक्चुअल में स्टेयर्स पर मैट ने कुछ लुब्रिकेंट लगा दिया था। किन कहता है कि इस बारे में पता लगाओ, तो वो कहता है कि मैंने ऑलरेडी पता लगा लिया है, ये किसी और का नहीं बल्कि माओ का काम है, उसी ने मैट के अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र किए हैं। तो किन वहाँ पर माँ को बुलाता है। माँ कहती है कि तुम मुझे ऐसा क्यों देख रहे हो। किन उस पर गुस्सा करने लगता है कि तुमने ऐसा क्यों किया, तो माँ उसे माफ़ी मांगने लगती है और कहती है कि सैन के बेटे ने मेरे बेटे को बुली किया था और मैंने उसके बेटे के लिए ये लगाया था। लेकिन किन गुस्से में उन लोगों को घर से बाहर निकाल देता है, लेकिन माँ को तो अब और भी ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है और वो सैन से इस बात का बदला लेने के लिए उसके बेटे को किडनैप करने के लिए जाती है, लेकिन वो हुआ को किडनैप कर लेती है क्योंकि एक्चुअल में तो सैन के पास हुआ होता है। जिसके बाद सैन जब अपने बेटे को आवाज़ लगा रही होती है तो वो नहीं आता। नैनी भी बताती है कि वो काफ़ी टाइम से दिखा नहीं है। जिसके बाद वो सीसीटीवी चेक करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि वो मिस्टर किन के घर गया था, तो वो मिस्टर किन के पास पहुंच जाती है और उसे कहने लगती है कि मेरा बेटा तुम्हारे घर पर आया था लेकिन वापस घर से नहीं निकला। एक्चुअल में माँ उसे सूटकेस में लेकर गई थी। यहाँ पर सैन उससे पूछने लगती है कि तुमने मेरे बेटे को कहाँ छुपा कर रखा है। किन कहता है कि तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है क्या, मैं तुम्हारे बेटे को क्यों छुपाऊंगा। लेकिन यहाँ पर सारी बातें चीची सुन लेता है और वो जल्दी से डीएनए रिपोर्ट लेकर आता है और अपने पेरेंट्स को सारी बातें बता देता है और ये भी बता देता है कि वो हुआ नहीं बल्कि चीची है। तो अब किन परेशान होने लगता है कि मेरा बेटा कहाँ है। ये जानकर सैन काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाती है। यहाँ पर वो वीडियो में देख लेते हैं कि माँ सूटकेस में लेकर गई थी उसे। अब किन काफ़ी गुस्सा करने लगता है कि पूरी सिटी को बंद करवा दो, मुझे मेरा बेटा चाहिए। इधर माँ हुआ से कह रही होती है कि आज तुम नहीं बचने वाले, तुम मर जाओगे तो मेरे लिए सब कुछ ठीक होगा। हुआ कहता है कि मेरी मॉम मुझे बचाने आएगी और मेरे डैड भी। वो कहती है कि तुम्हारी मॉम नहीं है। हुआ कहता है कि मेरी मॉम है, मैंने देखा है। माँ कहती है कि ज़रूर तुमने उसका भूत देखा होगा। तभी वहाँ पर सैन आ जाती है और माँ को बता देती है कि एक्चुअल में वो लिटिल फूल है। माँ तो काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाती है कि तुम बच कैसे गई, तुम्हारा तो एक्सीडेंट हो चुका था। लेकिन सैन यहाँ पर उसकी काफ़ी ज़्यादा पिटाई करने लगती है। किन आकर उसे रोकता है और उनकी बातें किन ने भी सुन ली होती है और वो कहता है कि मतलब कि वो एक्सीडेंट तुम्हारी वजह से हुआ था, तुम्ही ने सैन को मारने की कोशिश की थी, मैं तो अपने भाई की वजह से तुम्हें इतने सालों से अपने साथ रख रहा था ताकि तुम्हारे बेटे की अच्छी परवरिश हो जाए, लेकिन तुम तो ये डिज़र्व ही नहीं करती हो। यहाँ पर माँ उन लोगों से माफ़ी मांगने लगती है, लेकिन किन कहता है कि तुम्हें तो पुलिस के हवाले करेंगे। यहाँ पर दोनों भाई भी मिलकर खुश होते हैं। चीची हुआ को बता देता है कि मैंने मॉम डैड को सब कुछ बता दिया है, टेस्ट रिपोर्ट भी दिखा दिए हैं। किन भी यहाँ पर काफ़ी खुश होता है और चीची से कहने लगता है कि तुम मेरे बेटे हो। लेकिन सैन कहती है कि तुम्हें ज़्यादा एक्साइटेड होने की ज़रूरत नहीं है, जैसे पहले चल रहा था वैसे ही चलने दो। और वो जाने लगती है, लेकिन हुआ ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है कि आप पहले भी मुझे छोड़कर चली गई थी और अब भी मुझे छोड़कर जा रही हो।
तो नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया जाता है कि सैन अपने दोनों ट्विंस के साथ होती है। दोनों आपस में काफ़ी ज़्यादा खुश होते हैं और अपनी मॉम से रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं कि प्लीज़ आप डैड को माफ़ कर दो। यहाँ पर सैन पास का सीन याद करती है कि जब चीची की डिलीवरी हुई थी तो उसने अपने डैड से पूछा था कि मेरे तो ट्विंस थे तो मेरा दूसरा बच्चा कहाँ है, तो उसके डैड ने कहा था कि तुम्हारा दूसरा बच्चा मर चुका है, जिसे उसे तो भरोसा ही नहीं हो रहा था और वो काफ़ी ज़्यादा दुखी होती है। अब प्रेजेंट में दोनों ही ट्विंस अपनी मॉम को मना रहे होते हैं कि प्लीज़ डैड को माफ़ कर दो, क्योंकि वो बाहर सर्दी में नीज पर बैठे हैं, उनकी तबीयत ख़राब हो जाएगी। दोनों बच्चे सैन को लेकर बाहर जाते हैं। यहाँ पर वो सैन को देखकर माफ़ी मांगने लगता है कि प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, मुझे नहीं पता था कि तुम्हें मेरी लिटिल फूल हो।
और उसे बताने लगता है कि मैंने तुम्हें हर जगह ढूंढने की कोशिश की, मैंने तुम्हें भेज तो दिया था लेकिन मैं तुम्हें नहीं भुला पाया। लेकिन सैन अभी भी नहीं मानती, वो उसे रिंग दिखाकर प्रपोज करने लगता है, लेकिन सैन उसे रिजेक्ट करके जाने लगती है। लेकिन यहाँ पर मिस्टर केन उसे पकड़कर किस करने लगता है। तो यहाँ पर सैन भी उसे किस बैक करके उसके प्यार को एक्सेप्ट कर लेती है और उनके बीच में सब कुछ ठीक हो जाता है और यहीं पर ये ड्रामा एंड हो जाता है। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.